हे एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब लोग? I hope you doing good. आज की कहानी जो मुझे सुनानी वो है class 10th के लिए और वो सुनेंगे आप शिप्रा मैम की जबानी। Welcome back to your favourite channel Magnet Brains. यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके बच्चों। सो, आज हमें क्या करना है वो आप शॉर्ट्स जो आपने देखा है उसमें आप समझ गए होंगे, नोटिफिकेशन आपको मिल गया था कि ये वीडियो रिलीज होने वाला है। अब आज आपको समझ में आएगा, सैंपल पेपर से ही आप अंदाजा लगा लोगे कि इतने सारे जो क्वेश्चन हम लोगों ने टर्म वन के लिए एमसीक्यू में पढ़ाए हैं मैंने 200 क्वेश्चन, वो यूँ ही व्यर्थ नहीं जाएँगे, सारे क्वेश्चन आपको यही मिलने वाले हैं। सो अगर किसी को डाउट था, हे भगवान मैडम ये सारे एमसीक्यू हमारे एग्जाम में आएँगे कि नहीं आएँगे, ठीक है, ये सारे एमसीक्यू जो आप पढ़ा रही हैं इनके अलावा भी कुछ आ सकता है, तो आपको आज सब समझ में आ जाएगा कि टर्म वन में हम कितने प्रिपेयर हैं, कि टर्म वन में शिप्रा मैम ने जो पढ़ाया है क्या उसी में से आएगा या कुछ और आ जाएगा या कोई भगवान अवतरित होंगे और कोई अलग टाइप के क्वेश्चन बनाएँगे। सो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आप लोग एक्साइटेड होने चाहिए, अपने शरीर को ऊर्जा से भर लीजिए और इस ऊर्जा का संचार हम क्वेश्चंस को सॉल्व करने में करेंगे बच्चों। So let's start with the CBSE sample paper 2021 for the biology. चलिए शुरू करते हैं। देखिए अब ये जो है ये General Instructions है, 90 मिनट्स का पेपर होना है आपका और आपको सारे इंस्ट्रक्शन आपके टीचर्स ने बता दिए होंगे, पर बेटा मैं भी तुम्हें जाने नहीं दूँगी, मैं भी बताऊँगी, थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन तो चाहिए, सीखना ही चाहिए, जीवन में आए हैं तो सीखना पड़ेंगे। इस पेपर में 3 सेक्शंस हैं, समझ आई बात? इस पेपर में आपको 3 सेक्शंस मिलेंगे। पहले में नॉर्मल क्वेश्चन आंसर है, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, मैं सिर्फ Biology की बात कर रही हूँ क्योंकि बाकी, बाकी पेपर से मैं क्या, मुझे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। सो, पहले में आपको मिलेंगे डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है, सारे क्वेश्चन एमसीक्यू हैं, ठीक है, सारे क्वेश्चंस एमसीक्यू हैं, कोई परेशानी नहीं है, कोई झंझट नहीं है, इसका आंसर कैसे लिखना है, उसका आंसर कैसे लिखना है, इसका कैसे, इसका आंसर कैसे लिखना है, तो आप लोग इस झंझटों से तो मुक्त हो गए हो, ठीक है। सो, अ, एमसीक्यू में जो पहला सेक्शन है उसमें आपको डायग्राम जो है चुनना पड़ेगा कि कौन सा सही है, कौन सा गलत है, कौन सी लेबलिंग का क्या करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, ऐसे वाले। दूसरा जो सेक्शन है मेरे प्यारे बच्चों वो कैसा है, वो है असर्शन रीजन, और तीसरा जो सेक्शन है वो है केस बेस्ड क्वेश्चन का, ठीक है। तीन आपको सेक्शन बनाए गए हैं, ठीक। Section A में बाई 24 क्वेश्चंस हैं Biology के, हम देखेंगे कि कितने क्वेश्चन हमें सॉल्व करना है। बी में भी 24 क्वेश्चन है, पर कहानी यह है कि आपको सिर्फ 20 अटेम्प्ट करने हैं दोनों सेक्शंस में से। पहले 20, अब कुछ जो है महारथी जो होते हैं बचपन में ना, मैंने बहुत सारे बच्चों को सुना था, उनके माँ बाप सिखा के भेजते तो तुम तो सब लिखाना यार, तुम तो सब लिखाना, ठीक है, ऐसा नहीं होता। अब मेरे बच्चे हैं, आपको पता होना चाहिए कि सिर्फ शुरू के 20 ही क्वेश्चन चेक होते हैं, बाकी चार कुछ भी लिखा उससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है।
Section C में 12 क्वेश्चन है जिसमें हमें 10 को अटेम्प्ट करना है। समझ आई बात? और मेरे बच्चे मुझे पता है, ठीक है, मुझे तुम्हारे ऊपर पूरा पूरा भरोसा है कि इन तीनों सेक्शंस में से आप कोई भी Biology का क्वेश्चन तो नहीं छोड़ेगा, ये मेरी गारंटी है क्योंकि तुम मेरी संतानें हो, ठीक है। सो, हर क्वेश्चन के लिए इक्वल मार्क्स है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, अच्छा है नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है ना। चलिए सो लेट्स स्टार्ट। पहले 24 क्वेश्चन जो है उसमें कौन-कौन से Biology के क्वेश्चन है, आइए देखते हैं। मजा आना चाहिए। देखो किसी भी चीज को पढ़ने से पहले ये, ये लाइफ का रूल हमेशा याद रखो, ठीक है। हमेशा ये लाइफ का रूल याद रखना चाहिए कि हमेशा पढ़ो वो चीज जिससे मजा आए, ठीक है। मैडम हमको तो मजा नहीं आता Biology पढ़ने पर, पर क्वेश्चन तो आना है। तो जब तुम्हें पता ही है कि क्वेश्चन आना ही है तो थोड़ा मजा लो उसका, है ना। पता तो है कि क्वेश्चन आना, उससे तो कोई बच नहीं सकते हो, ठीक है। बचता तो लोग आग से नहीं है, ठीक है, तो फिर तुम कैसे बच सकते हो? आग से खेलो यार, अब तो आग से खेलने की बारी है, तुम तो मेरा धुरंधर शेर हो। चलो शुरू करते हैं। Section A में 24 क्वेश्चन आपको 20 सॉल्व करना है, पर मेरे बच्चों मैं चाहती हूँ कि तुम मेरा जो है और नाम रोशन करो और तुम Biology के सारे क्वेश्चन सॉल्व करके आना, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं केयरफुली, हमको एक डायग्राम देखना है कि पहला क्वेश्चन क्या बोला। थोड़ा चश्मा लगा लेती हूँ, नहीं तो दिखेगा नहीं और फिर जो है काम गड़बड़ हो जाएगा। ओके, फिर पता चला कुछ और पढ़ ली, जैसे कि एमसीक्यू में डब्बा कहीं और था, टिक कहीं और हो रहा था, दिखता नहीं है, क्या बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। चलो carefully carefully study the diagram of human respiratory system, ठीक है। याद करिए ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम को मैंने आपको पहचान कौन क्या आप जानते हैं सीरीज में भी रिवाइज कराया। ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम आपने लाइफ प्रोसेस में एमसीक्यू भी पढ़ा, लाइफ प्रोसेस का वन शॉट भी पढ़ा, आपने एक्टिविटीज भी की, आपने कंसेप्ट वीडियोस भी देखे। आप क्या करें, मर जाएं, ठीक है, सब कुछ देख लिया है। तो आपको डायग्राम तो कम से कम मैंने ही, सिर्फ मैं शिप्रा तिवारी, आपको ही कम से कम 4 से बार, 5 बार प्रैक्टिस करा दिया मैंने। उसके बाद तो फिर अगर नहीं बन रहा है बेटा तो कम से कम 25 बार बनाओ। उस डायग्राम में आपको लेबल दिया, अच्छा A B C D label दिया गया है, उस क्वेश्चन को सैंपल पेपर में से आपको सुधारना है। उसमें ए बी सी डी दिया है पर वो लेबल को 1 2 3 4 कर रहे हैं, तो आपको लिखा हुआ है diagram with the label A B C D, but you have to look the diagram, इसमें वन ए वन टू थ्री फोर दिया है, तो आपको क्वेश्चन सुधारना पड़ेगा। देखो human error is a basic error यार, ठीक है, CBSE भी कोई भगवान नहीं है, छोटी मोटी गलतियां हो जाती हैं, ठीक है। तो डायग्राम में लेबल है 1 2 3 4, ABCD दिया है, बट आपको सुधारना पड़ेगा वो क्वेश्चन 1 2 3 4, ठीक है। Select the option which give the correct identification and main function or the characteristic. आपको 1 2 3 4 लेबलिंग दी गई मेरे लल्ला, देखो ध्यान से देखना मेरी बात, ठीक है।
आपको इस डायग्राम में 1 2 3 4 लेबलिंग दिया गया है। आपको 1 2 3 4 लेबलिंग के ऑप्शन देख लो पहले। 1 2 3 4 लेबलिंग का एक एक ऑर्गन दिया गया है। 1 का एक ऑर्गन दिया गया है, 2 का एक ऑर्गन दिया है, 3 का एक ऑर्गन दिया, 4 का ऑर्गन दिया है, ठीक है। अब इन चारों में से आपको ऑर्गन देखना है और किस ऑर्गन के लिए एक्सप्लेनेशन करेक्ट है वो चुनना है। समझ में आ गई बात? अब इसके लिए बेटा ऐसे में क्वेश्चन मत देखो, क्वेश्चन मत देखो, पहले एक्सप्लेनेशन सुन, सुन लो, ठीक है। पहला जो 1 नंबर डायग्राम है मेरे बच्चों, देखो देखो मेरे आंखों के तारे क्या है। Number 1 is the trachea. Number 1 क्या है? ट्रैकिया। ट्रैकिया क्या करता है? ट्रैकिया करता है कंडक्ट द एयर। समझ में आई बात? ट्रैकिया क्या करता है? कंडक्ट द एयर. और इसमें होती हैं कार्टिलेज से बनी रिंग। क्या होती हैं? कार्टिलेजिनस रिंग होती हैं, जो हवा हो या नहीं हो उससे ट्रैकिया को कोलैप्स या पिचकने नहीं देती। समझ में आई बात? So this is the passage of the air. पहले डायग्राम सुनो, लेबल करो, फिर ऑप्शन ढूंढना, तुम सोचना क्या होगा, ठीक है। सो ए आप समझ गए, 1 का क्या एक्सप्लेनेशन होना चाहिए। 2 को ध्यान से देखो, ध्यान से देखो 2 को। 2 ये देखो, ये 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 आपको दिख रहा है, ये है आपकी रिब्स। ये क्या है बेटा? आपकी रिब्स होती हैं। कितनी होती हैं रिब्स आपकी? 12 पेयर होती हैं आपकी रिब्स। रिब्स क्या करती हैं? फटाफट से एक बार देख लो, अपना रिवीजन भी हो जाएगा। रिब्स क्या करती हैं बोलो? जब हम सांस लेते हैं, मतलब जब हम इनहेलेशन करते हैं तो रिब्स क्या होती हैं बोलो मुझे? रिब्स होती हैं आउटवर्ड। क्या होती हैं? आउटवर्ड। और जब हम एक्सहेलेशन करते हैं, जब हम सांस छोड़ते हैं प्यारे बच्चों, तो हम रिब्स को इनवर्ड लाते हैं, जिससे लंग्स के ऊपर प्रेशर बढ़ता है और हवा जो भरी हुई है कार्बन डाइऑक्साइड वो बाहर निकल जाती है। उसके बाद थर्ड नंबर देखो, थर्ड नंबर जो है वो आपको दिखेगा इस राउंड राउंड स्ट्रक्चर में, और इसका जो संरचना है उसे कहते हैं एल्वियोलाई। एल्वियोलाई क्या होती हैं? एल्वियोलाई थिन वॉल्ड स्ट्रक्चर हैं। कैसे हैं बच्चों? थिन वॉल्ड स्ट्रक्चर होते हैं और ये गैसियस एक्सचेंज करने में मदद करते हैं। समझ आई बात? ये बहुत ही थिन वॉल स्ट्रक्चर होते हैं, बहुत सारे होते हैं। इनको अगर खोल दिया जाए तो एक लॉन टेनिस का कोर्ट बनेगा। बहुत ज्यादा सरफेस एरिया, बहुत पतले पतले होते हैं, इनके चारों तरफ ब्लड वेसल पाई जाती है। तो जो भी हवा, हवा हम अंदर ले रहे हैं या जो भी इनहेलेशन हम कर रहे हैं, ऑक्सीजन को हम एल्वियोलाइज के अंदर भर रहे हैं, वो ऑक्सीजन एल्वियोलाइज की जरूरत नहीं है, वो ऑक्सीजन आपके बॉडी ऑर्गन की जरूरत है। तो अब हम एल्वियोलाइज से ऑक्सीजन को ब्लड को दे देते हैं।
और ब्लड से हम कार्बन डाइऑक्साइड एल्वियोलाइज को दे देते हैं। तो एल्वियोलाइज के चारों तरफ भयंकर वाली ब्लड सप्लाई होती है, बिल्कुल बिल्लू भयंकर, और ये बहुत ही थिन वॉल्ड स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। नाउ उसके बाद fourth number structure is the diaphragm. यहां लिख दूं क्या डायफ्राम? यार यहीं लिखती हूं, ध्यान से देखो, अगर विजिबल है या नहीं है मुझे बताएंगे। Fourth number structure is the diaphragm. आपको पता है किसी भी मैमल का ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। अगर तुम मैमल है, मेमोरी ग्लैंड है, माँ अपने बच्चे को दूध पिला सकती है, तो इसका मतलब ये कि हम मैमल है। मैमल का कैरेक्टरिस्टिक फीचर डायफ्राम होता है। जब हम इनहेलेशन करते हैं, ध्यान से सुनो मेरी बात, जो ना समझे मेरी बात, काम गड़बड़ हो जाएगा आज। जब हम डायफ्राम, जब हम इनहेलेशन करते हैं, जब हम सांस लेते हैं तो डायफ्राम को हम नीचे लाते हैं। डायफ्राम को हम कैसे करते हैं? नीचे करते हैं ताकि यहाँ का स्पेस बढ़ सके और आपका लंग्स हवा भर के फूल सके। तो डायफ्राम फ्लैट होता है, नीचे की ओर आता है जब हम इनहेलेशन करते हैं। डायफ्राम डोम शेप का हो जाता है, ओरिजिनल शेप में आ जाता है जब हम एक्सहेलेशन करते हैं। बताओ, पूरे उसमें मैंने तुमको एक बार रिवाइज भी करा दिया, समझ आई बात? तो इनहेलेशन करने के दौरान आपकी रिब्स क्या होती हैं? आउटवर्ड होती हैं, आपके डायफ्राम नीचे आता है, ठीक है। जब हम एक्सहेलेशन करते हैं तो रिब्स अंदर की ओर आती है। तुम खुद देखो यार, मैं दूसरों को क्या बताऊं। देखो, सांस लो, छाती ऊपर, सांस छोड़ो, छाती नीचे, सांस छोड़ो, छाती नीचे, सांस लो, छाती ऊपर। तो छाती ऊपर कैसे आई, तुमको कैसे पता चला कि छाती ऊपर आई? रिब्स जो होती है they move outward, diaphragm get flat, so that the thoracic cavity, जो आपका चैम्बर है छाती का, वो बढ़ जाता है और आप एयर को इनहेल कर लेते हैं। समझ आ गई बात? नाउ आगे क्या बात करते हैं, ये हो गया आपका लंग्स, ठीक है, ये क्या हो गया आपका लंग्स हो गया, डन हो गई इतनी बात। चलो कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है, चलिए आगे देखते हैं। नाउ अब हमको इस पूरी कहानी में इस क्वेश्चन में चुनना क्या है, हमको चुनना है सही वाला स्ट्रक्चर। चलो सही स्ट्रक्चर का सही explanation. Trachea is supported by the bony rings for conducting inspired air. कभी भी किसी भी क्वेश्चन को रीड केयरफुली। देखो पहले क्वेश्चन का इंस्ट्रक्शन था केयरफुली। केयरफुली का मतलब समझते हो, बिल्ली की तरह जो है फूक फूक कर कदम रखो, क्या पता गर्म दूध पे मुंह लग जाए तुम्हारा। केयरफुली ध्यान से देखो, लोग इस पर धन से रिंग देखा तो दे सही होगा ये। ध्यान से देखो, मैंने आपको ये पढ़ाया कि जो ट्रैकिया होता है उसके चारों तरफ बोनी रिंग नहीं होती रे, कौन सी रिंग होती है? कार्टिलेजिनस। तो trachea is not supported by bony ring, trachea is supported by the cartilaginous ring मेरे बच्चों। तो ये ऑप्शन गलत हो गया। तो ऐसा नहीं हो कि आ, ऐसे स्कूल में बैठे हुए हैं और बम बम बोले जय माता दी, ये टिक कर दिया, ऐसे मत करके आना, ध्यान से पढ़ना, क्योंकि एक शब्द जो है बोनी से ही आपका क्वेश्चन गलत हो सकता है। चलो रिब्स में मैंने आपको क्या सिखाया मेरे बच्चों, मैंने आपको सिखाया कि जब हम ब्रीद करते हैं तो लिव, जो रिब्स होती हैं वो बाहर जाती हैं, पर ये क्या बोल रहा है कि जब हम ब्रीथ आउट करते हैं तो रिब्स बाहर जाती है, तो ये तो गलत है। जब हम ब्रीथ करते हैं तो रिब्स इनहेलेशन करते हैं तब बाहर जाती हैं रिब्स, जब हम सांस छोड़ते हैं तो रिब्स बाहर नहीं जाती, तो ये ऑप्शन भी गलत है। एल्वियोलाइज जो होती हैं ये thin walled sac like structure होते हैं जो कि गैसेस एक्सचेंज के लिए हैं। बिल्कुल सही बात है, ये क्या हुआ यार, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही बात है, एल्वियोलाइज की वजह से ही गैसेस एक्सचेंज होता है। साथ ही साथ एल्वियोलाइज के चारों तरफ ब्लड वेसल्स भी पाई जाती हैं, ठीक है। एल्वियोलाइज की जो सतह होती है, जो सरफेस होता है, वो बहुत ही ज्यादा थिन होता है ताकि यहां से मैक्सिमम गैसेस का एक्सचेंज हो सके। क्या मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ठीक है, इससे रिवीजन भी हो रहा है। रिवीजन तो इतने बार करा दूंगी ना यार, इतने बार करा दूंगी कि लाइफ प्रोसेस का जीवन में भी कभी सवाल आए ना तो तुम्हें सिर्फ एक ही नाम याद आए, वो है शिप्रा मैडम। चलो, तो जब हम इनहेलेशन करते, ध्यान समझना, जब हम इनहेलेशन करते हैं प्यारे बच्चों, तो इनहेलेशन के दौरान होता क्या है, आधा नीला आधा लाल, चलो कोई बात नहीं। जब हम इनहेलेशन करते हैं तो एल्वियोलाई में ऑक्सीजन भर लेते हैं। इस ब्लड वेसल से आ रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, कहाँ से आ रहा है बेटा? टिश्यू से आ रहा है, आपकी बॉडी से आ रहा है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड आपने ब्लड वेसल को दे दिया, ब्लड वेसल क्या करती है, इस कार्बन डाइऑक्साइड को एल्वियोलाई को दे देती है और ऑक्सीजन ब्लड वेसल के पास चला जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से एल्वियोलाइज की दीवारों को पतला होना जरूरी है, बहुत सारे एल्वियोलाइज होने चाहिए आपके पास ताकि आपकी बॉडी जो है कभी भी डिप्राइव्ड ना हो, कभी भी उसे ऑक्सीजन की कमी महसूस ना हो, ठीक है। डायफ्राम, जब सांस लोगे बेटा, जब सांस लोगे तो डायफ्राम फ्लैट हो जाएगा, जब सांस छोड़ोगे तो डायफ्राम ऐसा हो जाएगा, डोम शेप का हो जाएगा, ठीक है। तो diaphragm pulled up, no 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 no, when we breathe in the diaphragm get flat and when we breathe out the diaphragm pulled up और it gets into the original position which is the dome shape, ठीक है। समझ में आ रहा है ना, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सो हमको ये समझ में आ गया कि करेक्ट ऑप्शन ये है हमारा, ठीक, डन। आगे बढ़े, चलो देखो डाइजेस्टिव सिस्टम तो तुम्हें ऐसा याद होना चाहिए ना, ऐसा जैसे दूध में मलाई, जैसे ब्रेड में बटर और रोटी में सब्जी, दाल में चावल, ठीक है। चलो, so identify the option that indicates the correct enzymes that secreted in the location 1 2 3। चलिए हमको बताना है बेटा 1 2 3 में कौन से एंजाइम सिक्रीट होते हैं और मैं उनका फंक्शन भी बताऊंगी। चलो, 1 number is the buccal cavity, ठीक है। 1 नंबर क्या होती है? बकल कैविटी, आपका माउथ होता है 1 नंबर, ठीक है। 1 नंबर होता है बकल कैविटी और बकल कैविटी में होता है एक थलाइवा जिसका नाम है सलाइवा।
और सलाइवा में होता है एक एंजाइम। इस एंजाइम का नाम बोलते जाइए मेरे साथ। इस एंजाइम का नाम है हमारी प्यारी मैम, बताइए, इस एंजाइम का नाम है हमारे पास एमाइलेज। क्योंकि ये एमाइलेज कहाँ से निकल रहा है? सलाइवा में पाया जा रहा है, इसीलिए हम इसका नाम सलाइवरी एमाइलेज रखते हैं। पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है मेरे लल्ला, अगर आपको ये नाम आ गया एग्जाम में एमाइलेज की जगह टाइलिन नाम पूछा जाए तो घबरा के वहां थरथराना सरसराना मत, हे भगवान ये तो पढ़ाया नहीं था, हे भगवान शिप्रा मैम आप क्या पढ़ाती हो यार, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि उसकी जगह पर ये नाम आ गया तो आपको पता होना चाहिए एमाइलेज क्या करता है, वो देख लो। चलो एमाइलेज क्या करता है? एमाइलेज स्टार्च को डाइजेस्ट करता है। स्टार्च क्या है बेटा? स्टार्च है पॉलीमर। पॉलीमर समझते हो ना, केमिस्ट्री पढ़ा है ना तुमने, पॉलीमर मतलब बहुत सारे मॉलिक्यूल जब आपस में जुड़ते हैं तो पॉलीमर बनता है, ठीक है। ये ऑप्शन मैं आपको पढ़ा रही हूं, आपके पास कितना समय है Biology के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए? मात्र 30 सेकंड। 30 सेकंड के अंदर अगर Biology का क्वेश्चन आप नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं, मतलब you need to read more and more and more and more and more. समझ में आ रही बात? 30 सेकंड से ज्यादा समय आपको नहीं लगना हो चाहिए Biology के क्वेश्चंस पे मेरे बच्चों, ठीक है ना। कंसेप्ट रेडी होंगे, एमसीक्यू सॉल्व होंगे, वन शॉट रेडी होगा, एक्टिविटी कर लोगे। एक्टिविटी मेरे प्यारे बच्चों, एक्टिविटी करियो मत, करना मत भूलियो यार, एक्टिविटी करके जाना, क्योंकि एक्टिविटी से क्वेश्चन आएगा। और एक्टिविटी तुमको कहां मिलेगी? Magnet Brains में। एक्टिविटी के आपको लेक्चर्स बना रखे हैं पूरे एक्टिविटी के लाइफ प्रोसेस के, देख लो उसको, ठीक है। चलो आ जाओ, कितनी मेहनत करती हूँ मैं यार तुम्हारे लिए। स्टार्च एक पॉलीमर है जिस पर एमाइलेज का एक्शन होता है, ये एमाइलेज का एक्शन हुआ और starch will broken down into the maltose, ठीक है। माल्टोज क्या है? एक प्रकार का, जैसे स्टार्च बहुत बड़ा पॉलीमर है, ऐसा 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 ऐसा, इसकी एक यूनिट मिलकर बनी है ग्लूकोज से। जब हम बहुत सारे ग्लूकोज को आपस में जोड़ देते हैं मेरे बच्चों, तो स्टार्च का फॉर्मेशन होता है। तो एमाइलेज की उपस्थिति में स्टार्च को हम माल्टोज में तोड़ देते हैं। माल्टोज एक डाइसैकेराइड होता है, बस इतनी बात आपको यहाँ करनी है, ठीक है। डाइसैकेराइड मतलब दो ग्लूकोज, ओके डन। सेकेंड बेटा मेरे है स्टमक, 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 ठीक है। छोटे छोटे से नोट्स भी बना सकते हैं आप इन क्वेश्चन से, जहां पर आपका क्वेश्चन है उसको प्रिंट निकाल लो, प्रिंट के साथ मेरे नोट्स भी बना लो, इसके कोई टेंशन थोड़ी है यार। ये समझ गए, इसको मिटा दूं मैं क्योंकि मैं स्टमक लिखने वाली हूँ। चलो यहीं पे लिख दूं क्या यार, चलो यहाँ पे जगह नहीं है, so I need to, okay I need to rub this. So जो जो इंपॉर्टेंट चीज है उसको रब नहीं करूंगी मैं। चलो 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 चलो, जो जो इंपॉर्टेंट चीज है उसको रब नहीं करूंगी मैं, पर जो जरूरी नहीं है उसे मैं मिटा देती हूँ, ठीक है। तो एमाइलेज का काम क्या होता है? पॉलीमर को माल्टोज में, देखो पॉलीमर लिख दे रही हूँ मैं, भी कम थोड़ी हूँ, पॉलीमर, ठीक है, पॉलीमर को माल्टोज में कन्वर्ट करो। स्टमक, स्टमक का काम होता है गैस्ट्रिक जूस निकालना। मैडम हमको पता है, आपने वन शॉट पर पढ़ा रखा है। गैस्ट्रिक जूस में कौन कौन से एंजाइम होते हैं बोलिए? गैस्ट्रिक जूस में हमारे पास होता है पेप्सिन, ठीक है, और क्या होता है रेनिन, ठीक है, और मैं दूसरा नहीं बताऊंगा क्योंकि वो जरूरत नहीं है। ये दोनों काम क्या होते हैं, प्रोटीन को डाइजेस्ट करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं बच्चों, प्रोटीन को डाइजेस्ट करते हैं। बेटा जब भी मेरे साथ आया करो ना, ध्यान से सुनो, जब भी मेरी क्लास लगाने आया करो ना, तो पता है क्या करके आया करो, पेन और कॉपी, ठीक है, वो बिना लिए मत आया करो, क्योंकि मैं जो है बहुत ही मेहनत से पढ़ाती हूँ। हर बार तुम्हें कंसेप्ट लर्न कराने की कोशिश करती हूँ ताकि वो दिमाग में घुस जाए कि गैस्ट्रिक जूस में प्रोटीन डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स निकलते हैं। प्रोटीन का डाइजेशन कहाँ से शुरू होता है तो आपको पता होना चाहिए कि स्टमक से शुरू होता है। शिप्रा मैम ने चिल्ला चिल्ला के बताया था, तो प्यारे बच्चों भूलना मत, ठीक है। थर्ड बेटा है, चलो तो थर्ड जो लेबलिंग है, अगर आप ध्यान से देखो अपनी पीडीएफ की, तो थर्ड जो लेबलिंग है वो लार्ज इंटेस्टाइन के ऊपर दिख रही होगी, और वो लेबलिंग पता है किस चीज की है, वो लेबलिंग है पैंक्रियाज की, ठीक है। अगर आप ऑप्शन देखोगे ना तो आपको ये समझ में आ जाएगा, पैंक्रियाज है वो, समझ में आई बात, क्योंकि लार्ज इंटेस्टाइन में कोई एंजाइम एंजाइम होता नहीं है, स्मॉल इंटेस्टाइन में कोई टिक है नहीं वहां पे, तो एरो वो कहां पर दिखाया गया है, पैंक्रियाज पे है वो एरो। और पैंक्रियाज जो है वो कौन सा एंजाइम निकालता है, यहाँ पे लिख रही हूं मैं, यहाँ पे लिख रही हूं मैं पैंक्रियाज के एंजाइम। पैंक्रियाज क्या निकालता है, पैंक्रियाज निकालता है पैंक्रियाटिक जूस। क्या निकालता है, पैंक्रियाटिक जूस निकालता है। और पैंक्रियाटिक जूस में भयंकर वाले एंजाइम्स होते हैं। पैंक्रियाटिक जूस एक ऐसा जूस होता है जिसमें बहुत सारे एंजाइम होते हैं यार, जैसे कि कौन कौन से, पैंक्रियाटिक एमाइलेज जो कि स्टार्च को डाइजेस्ट करता है, क्योंकि यहां पर आप सिर्फ 30% स्टार्च ही डाइजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, सिर्फ 30% स्टार्च को ही आप यहाँ डाइजेस्ट कर सकते हैं माउथ में। पैंक्रियाटिक एमाइलेज की मदद से आप बाकी 70% डाइजेस्ट करते हैं। इस जूस में होता है ट्रिप्सिन, इस जूस में होता है काइमोट्रिप्सिन, ठीक है, इस जूस में होता है कार्बोक्सी पेप्टाइडेज और भी बहुत सारे एंजाइम, ठीक है, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज। बेटा अगर इसको पढ़ना है डिटेल में आप जाके मेरे लेक्चर लगाओ, मैं सिर्फ समराइज कर सकती हूँ इसमें, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कि यहां से हमने क्या निकालना है, यहां से निकालना है हमें अमाइलेज जो कि सलाइवरी अमाइलेज है, यहां से हमारे हमें निकालना है पेप्सिन और रेनिन जो कि प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम है, और पैंक्रियाज से ज्यादातर स्टार्च को भी इवन लाइपेस, पैंक्रियाटिक लाइपेस को कैसे निकाल भूल सकते हैं, तो पैंक्रियाटिक जूस में सारे चीज को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स होते हैं मेरे बच्चों, फैट को भी डाइजेस्ट करने वाले, प्रोटीन को भी डाइजेस्ट करने वाले और कार्ब्स को भी डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। अब आओ मेरे साथ, देखते हैं ऑप्शन कौन सा सही है आज, जो ना पकड़ पाओ मेरी बात फिर हो जाएगा बेड़ा गर्क आज। सो लाइपेज, लाइपेज देखो नंबर वन तो क्या था हमारा, माउथ था ना, number one is what, number one तो माउथ था हमारा, तो ये तो ऑप्शन हो नहीं सकता, लाइपेज तो निकलता ही नहीं माउथ में। So number option A is the incorrect. अब हमको मैडम आप बोल रही थी कि ये राइट क्यों लगाया, सो दिस इज इनकरेक्ट. उसके बाद परमिएजेस क्या होता है, माउथ से परमिएजेस नहीं निकलते, माउथ से ट्रिप्सिन नहीं निकलता, माउथ से निकलता है amylase. So option B is the correct option. देखो ना समझ में आया यार, नहीं समझ में आ रहा है मैडम की ये तीसरा लेबलिंग क्या है। मैडम आपने हमको अंदाजा बना दिया कि यहाँ पर तीसरा लेबलिंग पैंक्रियाज होगा, पर मैम हम कोई अंतर्यामी थोड़ी है, हमको कैसे पता होगा वहां पैंक्रियाज होगा। तो वहां पर बेटा आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा जो है जग्गा जासूस का दिमाग लगाना पड़ेगा। और जग्गा जासूस के दिमाग के अकॉर्डिंग आप सिर्फ माउथ को देखो और आप देखो कि एमाइलेज, देखो मैंने आपको क्या सिखाया कि once you are not recognising the image please eliminate the options, ठीक है। आपको ये समझ में आ गया है ना कि ये यहाँ पर अमाइलेज होता है, बाकी दोनों में क्या होता है, बाहर में जान दो, बाहर में जान दो क्या होता है। अब देखो ऑप्शन वन नंबर पे अमाइलेज होना चाहिए, अब तुम खुद ही देख लो ना वन नंबर पे अमाइलेज कहां पर है, सेकंड नंबर पे। बाकी कुछ भी लिखा हो इससे हमको कोई लेना देना नहीं, बस वन नंबर पे अमाइलेज है, इसलिए सेकंड नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। समझ आई बात? तो जब हमको ना आए सारी बात, दो बात को ही निकल के, दो बात को ही लेकर हम कर लेंगे पूरी बात। समझ में आ गई बात? ठीक है। जब आपको ना आए क्वेश्चन का कोई राज, सिर्फ एक ही वर्ड को पकड़ो, एक ही चीज को पकड़ो, सिर्फ माउथ में देखो कौन सा एंजाइम होना चाहिए। और अगर तुम्हें अच्छा एमाइलेज यहां पर भी लिखा होता then you move to the stomach, stomach भी दोनों में सेम एंजाइम लिखे होते देन आप थर्ड नंबर पे मूव करते, पर अभी थर्ड नंबर की हमको जरूरत ही नहीं है। बट मैंने बता दिया कि वहां पर लार्ज इंटेस्टाइन पर अगर आप टिक, टिक मान रहे हैं तो लार्ज इंटेस्टाइन पे तो कोई एंजाइम होता ही नहीं है, तो वो टिक स्मॉल इंटेस्टाइन पे तो था नहीं, तो लार्ज इंटेस्टाइन के पीछे होता है पैंक्रियास, तो हम ये मान रहे हैं कि वो टिक पैंक्रियास पे है, वो एरो, ठीक है। डन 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 मेरे प्यारे बच्चों। So option B is the correct option. चलो opening and the closing of stomatal pore. चलो देखो opening and the section A का ही अगला क्वेश्चन क्या है, opening and closing of stomatal pore depends on. चलिए सबसे पहले इसके लिए आपको क्या देखना पड़ेगा, you need to see the diagram of, थोड़ा अच्छा बनाती हूँ, you need to see the diagram of what, you need to see the diagram of stomata. चलो स्टोमेटा की ये है बेटा मेरे गार्ड सेल और ये है इनकी एपिडर्मल सेल्स, ठीक है, ओके, ये है इनकी एपिडर्मल सेल्स, ठीक है, डन। अब सब लोग मेरी बात ध्यान से सुनो, इसकी लेबलिंग सबको आती है कि नहीं आती है। यहाँ पर क्या होता है इनके पास क्लोरोप्लास्ट, ये भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेबलिंग मिस कर देगा फिर बैठे रहना मंजीरा बजाते। ये है इनकी गार्ड सेल, ठीक है, ये क्या है इनकी गार्ड सेल है, ठीक है, और ये है आपका स्टोमल पोर, ठीक है, this is your stomatal pore. अब आपका क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि स्टोमल पोर अगर ओपन है बच्चों तो क्या क्या हो सकता है। स्टोमल पोर अगर ओपन है, किसी और कलर से बनाती हूँ, स्टोमल पोर अगर ओपन है तो बाहर ऑक्सीजन जा सकती है और अंदर कार्बन डाइऑक्साइड आ सकती है, ठीक है।
और बाहर क्या जा सकता है, पानी जा सकता है by the process of transpiration. समझ में आई बात? तो ये कहानी कब हो सकती है, जब आपका स्टोमल पोर खुला हो। पर क्वेश्चन हमसे ये पूछ रहा है कि ये स्टोमल पोर कब खुला रहता है। हमको ये बताइए कि स्टोमल पोर खुला कब रहता है। ये डिपेंड करता है कि आपके गार्ड सेल में पानी कितना है। समझ आ गई बात? जब आपके गार्ड सेल में पानी ज्यादा होगा, ध्यान से समझो, अगर आपकी गार्ड सेल में पानी क्या है, सफिशिएंट। नोट्स बनाइए मेरे साथ, पूरे एग्जाम्पलर का मेरे साथ एक शॉर्ट नोट्स बना के रखिए ताकि आपको Biology की किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम नहीं हो। गार्ड सेल में, ये जो गार्ड सेल आपकी दिखाई दे रही है बीन शेप की, अगर इसमें पानी क्या है, सफिशिएंट है, स्पेलिंग देख लीजिए यार, ठीक है, सफिशिएंट है, तो गार्ड सेल क्या होंगे, गार्ड सेल होंगे ओपन, ठीक है। और अगर पानी कम है तो गार्ड सेल होंगे क्लोज। कैसे होंगे वो बताती हूं मैं आपको। जब गार्ड सेल, गार्ड सेल ऐसे फ्लैसिड, ठीक है, फ्लैसिड कंडीशन में क्या होता है, पानी कम, ठीक है, फ्लैसिड कंडीशन में पानी हो जाता है कम, और टर्जिड कंडीशन में होता है पानी ज्यादा, ठीक है, टर्जिड कंडीशन में होता है पानी ज्यादा, ठीक है। अब सब लोग ध्यान से समझिए, गार्ड सेल ऐसे होते हैं बीन शेप के, जब उसमें कोई पानी नहीं होता, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूं मैं, जब उसमें कोई पानी नहीं होगा तो गार्ड सेल ऐसे पिचके रहेंगे, हम्म, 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 ठीक है। पर जैसे जैसे उसमें पानी भरता जाएगा, look at this, if my cheeks are guard cell then what will happen, पानी भरते जाओ, हाँ? ठीक, और ऐसे खुल गया, ठीक। यहाँ पर भी मान लो ऐसे ही है। सो जब आप उसमें पानी नहीं है तो वो फ्लैसिड ऐसे रहेंगे, जैसे जैसे पानी भरता जाएगा, भरता जाएगा, भरता जाएगा, स्टोमल पोर ओपन हो जाएगा। सो गार्ड सेल में पानी भरने से आपका स्टोमल पोर ओपन होता है, गार्ड सेल में पानी निकलने से आपका स्टोमल पोर बंद होता है। So opening and closing of stomatal pore depend on what? Atmospheric temperature जी नहीं, ऑक्सीजन कंसंट्रेशन अराउंड स्टोमेटा नहीं, carbon dioxide no, water content in the guard cell. Option D is the correct option, ठीक है। वाह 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 मैडम, हमें एक्सप्लेनेशन भी समझ में आ गया। चलो आ जाओ, चलो ध्यान से देखो, this is the diagram of the double circulation, ठीक है, सर्कुलेटरी सिस्टम से उठाया है डायग्राम, डबल सर्कुलेशन का डायग्राम है बच्चों, इसको हमें लेबल करना है सबसे पहली बात। चलो देखो, सो क्या कह रही थी मैं यार, चलो सो हम ये मान रहे हैं कि ये है आपका लंग्स, ठीक है, रेड कलर से बनाती हूँ ताकि विजिबल हो, ठीक है। हम ये मान रहे हैं कि ये है आपका लंग्स, ठीक है, ये क्या है आपका लंग्स है, ठीक है, ऐसा अपन लंग्स बना लेते हैं। चलो ध्यान से देखना, सो ये क्या है आपकी वेना कावा, ठीक है, शावा शावा वेना कावा, वेना कावा से पूरी बॉडी से इम्प्योर ब्लड आता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, वेना कावा से पूरी बॉडी से इम्प्योर ब्लड आ रहा है। So fourth option is the vena cava, vena cava यहाँ पे लिख देती हूँ, है ना, यहाँ पे दिया हुआ तो फिर मैडम आप क्यों जो है हीरोइन बन रही हो ज्यादा, यहाँ पे लिखिए ना जब दिया है तो, ठीक है, ये हो गया वेना कावा। पूरी बॉडी से इम्प्योर ब्लड वेना कावा से आता है कहां पर? आता है राइट ऑरिकल में। देखो फटाफट से अपना एक बार और रिवीजन हो गया लाइफ प्रोसेस का, ठीक है, कितना अच्छी बात है ना, इतने बार रिवीजन करवाएंगे मैडम तो हमको ऐसा हो जाएगा कि जैसे चाट में चटनी, ठीक है, पानी पूरी में आलू, ठीक। So this is the right auricle. Right auricle से ब्लड आता है राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है कहां पर? थर्ड नंबर ऑप्शन देखिए, पल्मोनरी आर्टरी, जो कि एक एक्सेप्शन है। पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी नाम से ही समझ में आ रहा है कि आर्टरी है तो इम्प्योर प्योर ब्लड ले जाना चाहिए, पर ये क्या है बच्चों, हम लोगों ने पहले ही पढ़ रखा है, ये क्या है, एक्सेप्शन है। नॉर्मली आर्टरी क्या होती है, प्योर ब्लड ले जाती हैं, पर यहां पर आर्टरी जो है वो इम्प्योर ब्लड जाने का काम करती है। और वो कहाँ जा रही है बच्चों, लंग्स में जा रही है। अब लंग्स में क्या दे दोगे आप, कार किस कलर से लिखूं, रेड से लिखती हूँ, ठीक है, लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड दे दिया, ठीक है, और लंग्स से ऑक्सीजन ले लिया। और एक्सचेंज हमेशा कहां पर होता है, एक्सचेंज हमेशा कहां पर होता है, कैपिलरी में। कैपिलरी के बिना कहीं और से एक्सचेंज नहीं हो सकता, ना आर्टरी से किसी भी चीज का एक्सचेंज होता है, ना वेन से किसी भी चीज का एक्सचेंज होता है। मेरे प्यारे बच्चों, एक्सचेंज तो हमेशा कैपिलरी से ही होता है, क्योंकि कैपिलरी सिंगल सेल स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। सो कार्बन डाइऑक्साइड दे दिया, कार्बन डाइऑक्साइड आपने लंग्स को दे दिया, लंग्स से ऑक्सीजन ले लिया। अब इस ब्लड में ऑक्सीजन भरा हुआ है और इसकी लेबलिंग होगी पल्मोनरी वेन। वेन जो होती है वो हमेशा इम्प्योर ब्लड कैरी करती हैं, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, पर यहां पर हार्ट में ये भी एक्सेप्शन है, ठीक है, ये भी क्या है, एक्सेप्शन। ये ऐसा फेवरेट है CBSE वालों का, ये क्वेश्चन ऐसा फेवरेट है क्योंकि ऑब्वियसली जहां पर किसी एक स्ट्रक्चर में दो दो एक्सेप्शन मिल जाए तो फिर तो वो अपने आप में ही पूरा एक वो लेजेंड जो है डायग्राम हो जाता है। उसके बाद जो है ये पल्मोनरी वेन राइट ऑरिकल को, लेफ्ट ऑरिकल को ब्लड देगी, थोड़ा अच्छे से लिख देती हूँ मैं, ठीक है, लेफ्ट व्हाइट कलर से लिखती हूँ, लेफ्ट ऑरिकल को ब्लड देगी, लेफ्ट ऑरिकल से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाएगा कहां पर, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाएगा कहां पर बोलो, लेफ्ट वेंट्रिकल, अरे यार लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाएगा आपके अयोटा में, कहां पर जाएगा, अयोटा में, ध्यान से सुनो, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड कहां जाएगा, अयोटा, अयोटा, अयोटा से फिर कहां जाएगा, ये हैं आपके टिश्यूज, ठीक है, ये क्या फैले हुए हैं आपके टिश्यूज, ठीक है, लो समझा दिया, पूरा सर्कुलेशन खत्म हो गया। चलो क्वेश्चन कर लें इसके। चलिए बच्चों, सो हमको यहाँ पर लेबलिंग देखनी है। चलो वन से फोर तक की, वन क्या है तो कर लो, यहीं पे कैलकुलेशन कर लो। वन क्या है, पल्मोनरी वेन, डन हो गया मैम, समझ गए। टू क्या है, टू क्या है, टू है मैम हमारा aorta, two is the aorta, ठीक है। One is the pulmonary vein, second is the aorta, third is the pulmonary artery and fourth is the vena cava. शावा शावा, ठीक है। सो देख लो क्या क्या है भैया, पल्मोनरी वेन है क्या, ए पल्मोनरी वेन हाँ है, ठीक है। उसके बाद पल्मोनरी वेन, अच्छा इसमें हमको ये, हमको ये सीक्वेंस समझ में आया, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है बच्चों, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि आपको वन में कुछ और दिया होगा, टू में कुछ और दिया होगा, थ्री में कुछ और दिया होगा, फोर में कुछ और दिया होगा, और आपको करेक्ट वन टू थ्री फोर की लेबलिंग चेक करनी है कि सही अरेंज है या नहीं है। तो आपको इन चारों की लेबलिंग पता होना चाहिए और चारों के सीक्वेंस पता होना चाहिए कि वन पे जो लिखा हुआ है वो सही है या नहीं, टू पे जो सही लिखा है वो सही है या नहीं, थ्री पे जो लिखा है वो सही है या नहीं, और फोर पे जो लिखा है वो सही है या नहीं। तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर मत बोलना मैडम आपने कुछ बताया ही नहीं। चलो इसमें हमें देखना है कि one is a pulmonary vein, ठीक है, और पल्मोनरी वेन क्या इम्प्योर ब्लड कैरी करती है या प्योर ब्लड? पहले तो ये इस बात का जवाब दिया जाएगा, जनता जवाब चाहती है, ठीक है, आपकी मैम जवाब चाहती है कि बताओ कि डबल सर्कुलेशन में पल्मोनरी वेन एक्सेप्शन है या नहीं। मैडम वेन जो होती है वो हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, पर यहां पर वो एक्सेप्शन है तो वो हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेगी, मतलब वो इम्प्योर ब्लड नहीं कैरी कर रही है, वो लंग से प्योर ब्लड को लेकर आ रही है लेफ्ट ऑरिकल की ओर, ठीक है। Pulmonary pulmonary artery takes the blood from lung to heart, क्या ये बात सही है? जनता जवाब चाहती है। क्या पल्मोनरी आर्टरी जो होती है वो लंग से हार्ट की ओर ब्लड लेके आती है, वो तो पल्मोनरी वेन करती है, तो ये भी ऑप्शन गलत है। पल्मोनरी आर्टरी राइट वेंट्रिकल से ब्लड को लेकर लंग्स की ओर जाती है, पल्मोनरी वेन लंग्स से लेफ्ट ऑरिकल की ओर ब्लड लाती है। कौन सा? Oxygenated. Aorta takes the blood from heart to the body part, ये है आपका सही आंसर। अयोटा जो होती है वो पूरे ऑक्सीजनेटेड ब्लड को बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में पहुंचाती है। समझ आ गई बात ना? वाना कावा, ये तो गलत ही होगा। वेना कैवा क्या करती है? पूरे बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेकर आती है राइट ऑरिकल की ओर, ठीक है, डन हो गया इतनी बात। So we have done this question also, so C is the right option. आगे बढ़े, अब ये क्या क्वेश्चन बोल रहा है, ध्यान से देखो। Identify the phase of circulation with which is represented in the diagram of heart given below. देखो मुझे ये गारंटी, अब तुमको देखो मैंने वो वाला भी डायग्राम कराया, मैंने तुम्हें रेस्पिरेटरी सिस्टम का भी डायग्राम कराया, ठीक है, मैंने तुम्हें स्टोमल पोर का भी क्वेश्चन कराया। अभी तक अभी तक जो है मुझे इतनी खुशी हो रही है, मैं लिटरली सैंपल पेपर रिलीज होने के बाद इतनी खुश हुई कि मेरे बच्चों को ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं जो आता ही नहीं है। ये सब किया हुआ है तुमने, तुमने हार्ट का डायग्राम किया हुआ है, तुमने डबल सर्कुलेशन का डायग्राम किया है, तुमने रेस्पिरेटरी सिस्टम का डायग्राम किया है, तुमने गार्ड सेल के स्ट्रक्चर का भी डायग्राम किया हुआ है, ठीक है। So identify the phase of circulation which is represented in the diagram of heart given below. Arrow indicates the contraction of chamber shown, ठीक है, हमको ये बताना है, इस एरो से हमें ये पता चल रहा है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है, और हमें ये बताना है कि किस प्रकार का सर्कुलेशन, इस एरो के बारे में हमें बात करनी है, ठीक है, इस एरो के बारे में हमें बात करनी है। इस एरो से हमें ये पता चल रहा है कि कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। अब इस एरो के बारे में जानते हैं, चलिए देखिए।
क्या पता चल रहा है? Blood transfer to right ventricle and left ventricle simultaneously. इस एरो से तुमको ये पता चल रहा है कि ब्लड वेंट्रिकल में जा रहा है, जी नहीं, ये तो नहीं पता चल रहा है मैम, तो ये तो ऑप्शन गलत है। इस एरो से हमें ये नहीं पता चलता। इस एरो से हमें ये पता चल रहा है कि जो ब्लड है वो लंग्स के पास ऑक्सीजनेशन के लिए भेजा जा रहा है, और दूसरे एरो से हमें पता चल रहा है कि ऑर्गन की ओर भेजा जा रहा है। ठीक है, <laughs> ध्यान से देखो, ये एक एरो तुम्हें क्या बता रहा है, ये एक एरो तुम्हें क्या बता रहा है, तो सोचा करो यार, थोड़ा दिमाग विमाग लगाया करो अपना, है ना, सब मैं ही कर दूंगी तो फिर कैसे है। देखो यहाँ पर क्या है अपना लंग्स है, यहाँ पर क्या है अपना लंग्स, ठीक है। तो ई वाला जो एरो है ना, ए नंबर वाला एरो, ये एरो पता कहाँ जा रहा है, ये जा रहा है लंग्स की ओर, ये ऐसे, ठीक है। लंग्स उससे कार्बन डाइऑक्साइड ले ले रहा है, उसे ऑक्सीजन दे दे रहा है। और ये वाला एरो कहाँ, फिर कहाँ से आया ब्लड, आया यहाँ पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया, उसके बाद यहाँ से यहाँ गया, और यहाँ से ब्लड कहाँ की ओर जा रहा है, बोलो रे कहाँ जा रहा है, ये वाला एरो कहाँ की ओर जा रहा है, ये बॉडी की ओर जा रहा है ना। और इसका नाम बताओ क्या है, इसका नाम है मैम अयोटा। अभी आपने थोड़ी देर पहले बनाया था, और हमको इतना भी मूर्ख मत समझिए आप, हम बहुत होशियार बच्चे हैं, ठीक है। सो हमको ये समझ में आया कि पहले एरो से ये समझ में आ रहा है कि जो ब्लड है वो लंग्स के पास जा रहा है ऑक्सीजनेशन के लिए, और दूसरे एरो से हमें पता चल रहा है कि वो अयोटा है और वहां से ब्लड जो है बॉडी की ओर जा रहा है। So option B is the correct option. C और डी को डिस्कस करें क्या, कर लेते हैं, चलो आ जाओ। Blood transfer to the right auricle and left auricle simultaneously, ये बात सही है बट उस एरो से इंडिकेट नहीं होता। ये भी ऑप्शन सही है, मतलब अगर तुमको बात की बात करते हैं आपको ऑप्शन सही पता चल गया ना, पर आपको पता होना चाहिए कि राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल में साथ में ब्लड आता है, राइट एंड लेफ्ट ऑरिकल में ब्लड साथ में आता है, oxygen receive from the lungs after oxygenation receive from the various organ of the body. देखिए सीधी बात है, जो आपको एरो बताया जा रहा था उसका ऑप्शन तो ये है, ठीक है। तो हमको बात की तीनों ऑप्शन सही हो उससे कोई लेना देना नहीं है, जो पूछ रहा है उसका जवाब दीजिए, समझ में आई बात। बाकी तीनों ऑप्शन सही होंगे चलेगा, पर आपको एरो का बताना है, बाकी तीनों में कुछ लिखा है उससे कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। चलो बेटा आओ रे, ओहो हो हो, फिर से डाइजेस्टिव सिस्टम आ गया, मतलब न्यूट्रिशन जो है इस सैंपल पेपर से मैडम हमको पता है बहुत चीज समझ में आ गया है मैम, आप नहीं भी बोलेंगे तो समझ में आ गया है कि डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ये स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है। ऐसा ना हो कि क्वेश्चन देखते ही पॉटी आ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। डाइजेस्टिव सिस्टम इससे समझ में आया बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दो दो क्वेश्चन आ गए वो भी डायग्राम बेस्ड, ठीक है। चलो बेटा, so observe the diagram of human digestive system, match the labeling referred in the column 1 and correlate with the function in the column 2, ठीक है। ये आपको लेबल दिए गए हैं, ठीक है, और हमको मैच द कॉलम करना है कि जो ए नंबर पे देखो क्वेश्चन का कैसे इसको सॉल्व करना है वो बता दे रही हूँ।
आह, देखो हमको ये, अरे कहाँ गया, वन में, वन में लिखा है ये, ठीक है, तो हमको मैच द कॉलम करना है ये कि बताइए कि वन में जो लिखा है वो सही है या नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि वन का कोरिलेट विद द फंक्शन की सही है या नहीं। ये देखो हमको मैच करना है कि ए का क्या होना चाहिए सही, वन का क्या होना चाहिए, टू का क्या होना चाहिए, थ्री का क्या होना चाहिए, फोर का क्या होना चाहिए। मैच द कॉलम है बेटा, चलो मैच द कॉलम करें, आओ आओ आओ, ठीक है। सो ओके, वन क्या है, one is your buccal cavity, मैं लिख देती हूँ ताकि आपको सॉल्व करने में आसानी हो। वन इज योर मेरे लल्ला बकल कैविटी, ठीक है। Second is your liver, second is your liver, third is your, third देखो थर्ड भी यहाँ पे पैंक्रियास पे दिया हुआ है, ठीक, पर प्रॉब्लम यही है, third is a pancreas, pancreas and fourth is the small intestine, ठीक है। चलो अब हमको मैच द कॉलम करना है। चलो वैसे थर्ड, uh, स्मॉल इंटेस्टाइन में दोनों में दिया हुआ है, पता तुम्हें, दोनों ही स्मॉल इंटेस्टाइन तो दिख रही है मुझे। आओ ऑप्शन से अपन और कोरिलेट कर लेते हैं। चलो वन, वन तो अपन समझ गए कि बकल कैविटी, देखो वन का जो ऑप्शन है वो क्या होना चाहिए बोलो, one is the buccal cavity, और बकल कैविटी में क्या डाइजेस्ट होता है जल्दी बोलो, स्टार्च डाइजेस्ट होता है। सो ए का ऑप्शन है बी, वन का ऑप्शन इज द बी, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्या था जी, लीवर था ना, लीवर था, ठीक है। तो लीवर क्या होता है बताइए, लीवर जो होता है वो होता है increase the efficiency of lipase enzyme, so B इसका आंसर है ये, ठीक है। कैसे ये मैडम हमको थोड़ा एक्सप्लेन करिएगा, क्यों, देखो लीवर जो होता है ध्यान से समझना, लीवर इसको एक्सप्लेन कर दीजिए मैम तो थोड़ा हमारे जीवन में थोड़ा हमको सांस में सांस आए, ठीक है। लीवर निकालता है बाइल जूस, लीवर क्या निकालता है, बाइल जूस, ठीक। बाइल जूस में क्या होते हैं, बाइल सॉल्ट, ठीक है। बाइल सॉल्ट का काम क्या होता है, बड़े से फैट को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ दो। इस प्रोसेस का नाम क्या होता है मेरे बच्चों, इस प्रोसेस का नाम होता है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। इस प्रोसेस का नाम क्या है, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। तुमको ना तीस सेकंड से ज्यादा नहीं लगना चाहिए किसी सवाल में। और फिर उसके बाद यहाँ पर एक्शन होता है पैंक्रियाटिक जूस का, ठीक है। यहाँ पर किसका एक्शन होता है, पैंक्रियाटिक जूस का। मैडम पैंक्रियाटिक जूस का काय को होता है, क्योंकि पैंक्रियाटिक जूस में एक एंजाइम होता है लाइपेज, जो इस फैट को एकदम ही छोटे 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 चुन्नू चुन्नू टुकड़ों में तोड़ देता है। तो बाइल जो होते हैं, बाइल सॉल्ट जो होते हैं, वो इतने बड़े फैट मॉलिक्यूल को छोटे छोटे में तोड़ देते हैं ताकि जो लाइपेज नाम का एंजाइम है उस पर एक्शन कर सके, ठीक है। तो बाइल लीवर में प्रेजेंट बाइल जूस की वजह से लाइपेज एंजाइम जो कि पैंक्रियाटिक जूस से निकल रहा था उसकी एफिशिएंसी बढ़ी कि नहीं बढ़ी, वो ज्यादा से ज्यादा फैट तोड़ पाएगा। अब इतने बड़े फैट में मुंह मारने जाएगा तो उसको टाइम लगेगा। तो बाइल ने बोला तू टेंशन नहीं ले, ठीक है, तू टेंशन नहीं ले, मैं हूं ना तेरे घर का साथी, तू काय को मरा जा रहा है। तो वो क्या करेगा, बड़े से फैट को थोड़ा तोड़ देगा और उस पर फिर लाइपेज ऐड करेगा और उसको तोड़ ताड़ के छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देगा। डन हो गई इतनी बात, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग देखते हैं वो दोनों ही स्मॉल इंटेस्टाइन के डायग्राम है, ठीक है, दोनों ही स्मॉल इंटेस्टाइन के डायग्राम हैं, थ्री और फोर दोनों ही स्मॉल इंटेस्टाइन के डायग्राम हैं। और मैं आपको बता रही थर्ड, थर्ड को हम बोलते हैं, थर्ड को हम ऐसा मान लेते हैं कि ड्यूडिनम है, थर्ड इज द ड्यूडिनम, ठीक है। और हमें ये समझ में आया कि जो ड्यूडिनम होता है मैम, वहां पर किसी भी चीज का फाइनल डाइजेशन हो जाता है, ठीक है। तो हम ये मान लेते हैं कि इसका ऑप्शन जो है, जो थर्ड का ऑप्शन है वो क्या है कि यहाँ पर complete digestion of protein and fat होता है, ठीक है। और ठीक, एक सेकेंड देखूं मैं, ओके, सो थर्ड हम मान लेते हैं duodenum, third is the duodenum, so इसका ऑप्शन ये हो गया। और चौथे को हम मान लेते हैं कि लंबी लंबी स्मॉल इंटेस्टाइन दिख रही है, सो इसका ऑप्शन ये हो गया। चलो देख लेते हैं, वन का हो गया बी। अच्छा देखो फोर्थ का होता है फर्स्ट, ठीक है। The length of what, length of small intestine depends on the organism what they are going to eat. तो हमने ऐसा ऐसा आपका डायग्राम दिया हुआ है वो, ठीक है, ये ऐसा ऐसा, तो हमने इसको मान लिया कि ये ड्यूडिनम है और इसको हमने मान लिया कि बाकी पूरी स्मॉल इंटेस्टाइन है। तो अगर हमने इसको ड्यूडिनम मान लिया तो हम ये बोलते हैं कि यहाँ पर कंप्लीट डाइजेशन होता है, because duodenum is the part of small intestine, यार दोनों ही स्मॉल इंटेस्टाइन है। तो एक पहले पार्ट में हम बोल देते हैं कि कंप्लीट डाइजेशन है और नीचे की ओर पार्ट में बोल देते हैं लेंथ दिखा रहा है उसमें, तो हम ये बोलते हैं कि भैया जो जितना लंबा होता है स्मॉल इंटेस्टाइन की जो लेंथ होती है वो निर्भर करती है कि आदमी ने खाया क्या है। समझ में आई बात? कोई भी शाकाहारी जो प्राणी होगा, ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं, कोई भी शाकाहारी प्राणी होगा जैसे कि हर्बीवोर लोग होंगे, गाय भैंस बकरियां होंगी, इनकी स्मॉल इंटेस्टाइन हमेशा बड़ी होती है क्योंकि सेल्यूलोज के पाचन के लिए, सेल्यूलोज के डाइजेशन के लिए दे नीड मोर टाइम, और जहां पर भी टाइम की ज्यादा जरूरत होगी वहां पर खाना वहां पर बहुत देर तक रहेगा। ऐसी कंडीशन में हम क्या करें, ऐसी कंडीशन में स्मॉल इंटेस्टाइन बड़ी करनी पड़ेगी, ठीक है। सो फोर्थ का ऑप्शन इज द ए. तो क्या क्या हो गया, वन का क्या हो गया सी, सेकंड नहीं, वन का क्या हो गया था यार, वन का हो गया था बी, सेकंड का हो गया था सी, थर्ड का हो गया था D, B C D A. चलिए देखते हैं बी सी डी ए है कि नहीं है। बी सी डी ए है ना, है ना, है ना मैम, आप बोले और क्या है ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। So option B is the correct option. So मैं समझ ही गई थी कि वो दोनों स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट है। पहले वाले में टिक करो कि यहाँ पर फाइनल डाइजेशन होता है, दूसरे वाले पे टिक करो कि किसी भी ऑर्गेनिज्म की स्मॉल इंटेस्टाइन की जो लेंथ होती है वो डिपेंड करती है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म खाता क्या है। समझ में आई बात? अगर हम भी गाय भैंस बकरी वकरी होते हैं ऐसे चबड़ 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 करके वो पत्ती वत्ती खा रहे होते तो हमारी भी इंटेस्टाइन बड़ी होती है क्योंकि ज्यादा समय लगता है, ठीक है, सेल्यूलोज के डाइजेशन के लिए। आगे बात करते हैं, so we have completed the section one, we have completed the section one बच्चों, और अब हम बात करेंगे सेक्शन बी। और सेक्शन बी को पढ़ाने से पहले एक छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा इंफॉर्मेशन ये है कि अभी मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ इस टॉपिक के 220 के आसपास क्या कराए हैं, एमसीक्यूज कराए हैं। अभी मैंने आपको एसर्शन रीजन नहीं कराया, तो कौन कराएगा मैम हमको एसर्शन रीजन कौन कराएगा? अरे मैं हूं ना, मैं कराएगी तुमको असर्शन रीजन, तुम टेंशन मत लो। तो असर्शन रीजन और केस बेस्ड क्वेश्चन ये दोनों मैं एक साथ कराऊँगी, ठीक है, तो ये भी टेंशन मत लेना। असर्शन रीजन सॉल्व करने के तरीके देखते हैं, आ जाओ ध्यान से देखो। चलो सबसे पहले हमें एक असर्शन दिया होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका ये होता है कि आपको असर्शन पता होना चाहिए, ठीक है, आपको इंफॉर्मेशन होनी चाहिए असर्शन की, रीजन उससे आप कोरिलेट कर सकते हो, ठीक है। चलो तो हम सेक्शन बी में असर्शन रीजन के चार ऑप्शन होते हैं। अगर बोथ असर्शन रीजन करेक्ट है और रीजन जो होता है वो असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। जैसे कि मैं तुमको एक बताती हूँ, असर्शन समझाती हूँ। Magnet Brains में शिप्रा मैम है, ठीक है, Magnet Brains में शिप्रा मैम है, ठीक है। रीजन, शिप्रा मैम Biology पढ़ाती हैं, ठीक, क्या होगा ये बताओ, या मैं ऐसे बोलती हूँ, दूसरा असर्शन देती हूँ और अच्छा समझ में आएगा। शिप्रा मैम Biology की स्टूडेंट हैं, ठीक है, शिप्रा मैम क्या है, Biology की स्टूडेंट हैं और वो Biology पढ़ाती हैं। ये बात सही है कि नहीं है? सो, बिल्कुल सही बात है कि शिप्रा मैम Biology की स्टूडेंट है, असर्शन इज राइट, और वो Biology पढ़ाती हैं, reason is also right. So reason is the correct explanation of assertion because it is related with Biology. कहीं पर भी अगर सेम टर्म आ गया, आप कैसे सॉल्व करना, अगर रीजन और असर्शन में दोनों में सेम टर्म आ गया तो हम ये मानते हैं कि सही एक्सप्लेनेशन है असर्शन का, ठीक है। अगर बी हमेशा ये बताता है कि असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, बट दोनों का कोई रिलेशन नहीं है। जैसे कि शिप्रा मैम Magnet Brains में Biology पढ़ाती हैं, ठीक है, शिप्रा मैम Magnet Brains में Biology पढ़ाती हैं, ठीक है। दूसरा, शिप्रा मैम को पीला रंग पसंद है। दोनों बात सही है कि Biology पढ़ाती हैं वो Magnet Brains में, पर उनको पीला रंग पसंद है। पीले रंग से लेना देना Magnet Brains की Biology का क्या है? So both are correct but reason is not the correct explanation of assertion, ठीक है। अगर असर्शन गलत है, ठीक है, शिप्रा मैम जो है वो चार चश्मे लगाकर आती हैं, असर्शन गलत है, ठीक है, असर्शन जो है वो, असर्शन जो है, अच्छा दोनों सुनो, शिप्रा मैम जो है बहुत ही क्यूट मैम है, ठीक है, रीजन, रीजन वो चार चश्मे लगाती हैं, तो ए तो सही है, ठीक है, मेरे ख्याल से ए सही होना चाहिए कि शिप्रा मैम बहुत क्यूट मैम है, पर रीजन इज फॉल्स क्योंकि वो चार चश्मे नहीं लगाती है। ओके ओके, नाउ ए देखो, तो असर्शन सही हो, रीजन फॉल्स हो, तो ऑप्शन आएगा सी। उसके बाद एक और देखते हैं, जब शिप्रा मैम जो है वो हमें 10th क्लास का सब कुछ पढ़ा चुकी हैं, ठीक है, उसके बाद रीजन बताती हूँ। शिप्रा मैम जो है उनको, उनके बाल जो है बहुत लंबे हैं, पैर तक हैं, सो रीजन इज फॉल्स, ठीक है। तो अगर आपका असर्शन सही हो, रीजन, देखो यहाँ पे गड़बड़ हो गया ना, असर्शन फॉल्स हो, रीजन करेक्ट हो, ठीक है, जैसे कि शिप्रा मैम के कमर से नीचे बाल हैं, assertion is false but reason is correct कि शिप्रा मैम ने 10th का सब पढ़ा दिया है, तो असर्शन जो है सही होता है और रीजन फॉल्स होता है तो ऑप्शन होगा सी, असर्शन फॉल्स हो और रीजन हो सही तो ऑप्शन होता है डी, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
ओके, हमारे पास असर्शन और रीजन का सिर्फ एक ही क्वेश्चन है, उसको देख लेते हैं। Resins and gums are stored in old xylem tissues in plant. बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल सही बात है। Resin and gums facilitate the transport of water molecule. आइए देखते हैं। चलो बेटा आगे देखो, इस क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि reason, resins and gums are stored in the old xylem tissues in plant. बिल्कुल सही बात है। जो रेजिन्स होते हैं, जो गम्स होते हैं, they are the excretory products of the plants, ठीक है। और ये ओल्ड जाइलम जो टिश्यूज होते हैं उनकी, जो उनकी बार्क होती है, उसमें स्टोर रहते हैं। बिल्कुल assertion is correct, so assertion is correct, ठीक है। Resin and gums facilitate the transport of water and molecules. जी नहीं, ये बिल्कुल ही गलत चीज है। रेजिन्स एंड गम्स जो होते हैं, they are the stored, uh, part of the stored excretory products of the plants and they will stored in the old xylem, but they not facilitate the transport of water because they are not solutes, ठीक है, they are very hard material excretory products, ठीक है। So reason is wrong, ठीक है। और हमें पता है कि जहां पर assertion right और reason wrong होता है तो वहां पर C option आता है, so इसका ऑप्शन C होगा। और अगर मान लो कि यहाँ पर रीजन करेक्ट होता और असर्शन रॉन्ग होता तो कौन सा ऑप्शन आता है, डी, ठीक है। असर्शन और रीजन दोनों राइट होते हैं, reason is the correct explanation of assertion, तो ऑप्शन होता ए और बाकी बचा हुआ बी, ठीक है। सो सेक्शन बी का ये वाला क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। आइए आगे देखते हैं। Which of the following groups, which of the following groups of organism blood flows through the heart only once during the one cycle of the passage through the body, ठीक है। हमें ये बताना है कि किस इन सारे ऑर्गेनिज्म में जो लिस्ट ऑफ ऑर्गेनिज्म दिए हुए हैं, इन सारे लिस्ट ऑफ ऑर्गेनिज्म में किस ऑर्गेनिज्म में के हार्ट में सिर्फ एक बार बार ब्लड आता है। चलिए मैंने पढ़ा रखा है, तो इसका मतलब ये है कि ये हमसे ये पूछना चाह रहा है कि what is a single circulation, ठीक है। ये हमसे क्वेश्चन पूछा, पूछना चाह रहा है कि सिंगल सर्कुलेशन क्या होता है। सिंगल सर्कुलेशन का मतलब ये होता है कि जिसमें सिर्फ एक बार ही हार्ट में ब्लड आता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है मेरे प्यारे बच्चों फिशेस, ठीक है, फिशेस इसका एग्जाम्पल है। इसमें होता क्या, ध्यान से सुनना मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं, ध्यान से देखो। इनके पास, फिशेस के पास होता है दो चैम्बर हार्ट, फिशेस के पास होता है मेरे बच्चों दो चैम्बर हार्ट। इसमें क्या होता है कि मान लो कि इनका मैंने हार्ट बना दिया, ठीक है, this is the two chamber heart of the fish, ठीक है। होता क्या है कि फिश के माउथ से, ठीक है, फिश के माउथ से वाटर जो है, फिश के माउथ से जो है वाटर एंटर करता है, ठीक है, वाटर जो है फिश के माउथ से एंटर करेगा, ठीक है। माउथ के बाद ये वाटर जो है ये किसके पास जाएगा, at the area of gills, ठीक है, कहां पर जाएगा, गिल्स के पास। गिल्स के पास क्या होती है बताइए, गिल्स के पास होती है ब्लड सप्लाई, ठीक है। गिल्स के पास क्या होती है प्यारे बच्चों, ब्लड सप्लाई होती है गिल्स के पास। अब होगा क्या कि माउथ में जो पानी आ रहा है उससे क्या आ रहा है, ऑक्सीजन, ठीक है। गिल्स के पास जो ब्लड वेसल पड़ी हुई है उसमें क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। जब ऑक्सीजन आएगा तो ऑक्सीजन किसको दे दिया जाएगा, थोड़ा इसको बड़ा बनाती हूँ, गिल्स, ठीक है, गिल्स के पास जो ब्लड वेसल पड़ी हुई है, ध्यान से देखो, गिल्स के पास जो ब्लड वेसल पड़ी हुई है, इस ब्लड वेसल के पास क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो पानी जो आ रहा है, ध्यान से देखो, पानी जो आ रहा है उससे जो ऑक्सीजन आ रहा है वो ब्लड वेसल में चला जाएगा और जो कार्बन डाइऑक्साइड वो पानी में चला जाएगा। ठीक है, और फिर हम पानी को रिमूव कर देंगे। कहां से पानी बाहर चला गया, क्या लेकर, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, अब होता क्या है कि आपका ब्लड हो गया है ऑक्सीजनेटेड। ठीक है, अब ये ऑक्सीजन वाला ब्लड, ध्यान से सुनना, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है ये जाएगा पूरी बॉडी में। ठीक है, कहाँ जाएगा, पूरी बॉडी में, बॉडी को ऑक्सीजन दे दिया जाएगा। बदले में अगेन ब्लड वेसल को क्या दिया जाएगा, ब्लड वेसल को अगेन दिया जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। क्या दिया जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। और फिर इस कार्बन डाइऑक्साइड वाले ब्लड को अगेन पंप किया जाएगा गिल्स की ओर। तो आप देख रहे हो कि हार्ट में सिर्फ एक बार ब्लड आया है और हमने इसमें देखा कि बॉडी में सिर्फ एक बार ही आता है और यहाँ पर ब्लड जो है सिर्फ, अच्छा, इस, this is called as single circulation. तो फिशेज में फिर से सुनो, अगर ये नहीं समझ में आया तो आप ऐसे सुनो। फिशेज जो होती हैं वो क्या करती हैं, पहले मुंह खोलती हैं। ठीक है, आहा, आपने देखा होगा फिशेज ऐसे ऐसे करती रहती है, मुंह खोलती मुंह बंद करती रहती है। तो जब फिश मुंह खोलती है, जब मछली मुंह खोलती है, ध्यान से सुनना मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं, जब मछली मुंह खोलती है ऐसा आ, तो पानी अंदर जाता है। पानी के माध्यम से क्या अंदर जाता है, पानी के माध्यम से जाता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन अंदर जाता है, मुंह बंद होता है और गिल्स खुलते हैं, गिल्स से पानी बाहर हो जाता है। पर जब बेटा पानी बाहर जाता है तो गिल्स के चारों तरफ प्रेजेंट होती हैं बहुत सारी ब्लड वेसल्स। तो ब्लड वेसल को क्या देता जाता है, बोलता है जा सिमरन तू जी ले अपनी जिंदगी, ऑक्सीजन दे जाता है और बदले में उन गिल की ब्लड वेसल से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर पानी बाहर हो जाता है। अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हम लेकर पूरी बॉडी में घुमाते रहते हैं। अब ब्लड टिश्यूज तो है ही, पापे बैठे इंतजार ही रहते हैं, आजा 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 मेरी महबूबा आ जाए। ऑक्सीजन को फटाफट लेते जाते हैं और ब्लड को क्या देते जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड देते जाते हैं। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड वाला जो ब्लड है वो फिर हार्ट में जाता है, हार्ट उसे पंप करता है और कहां भेजेगा, गिल्स के पास। फिर पानी आएगा, गिल्स पानी के माध्यम से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर करेगा और ऑक्सीजन को बॉडी में पहुंचाएगा। तो कितनी बार हार्ट में ब्लड आता है, कितनी बार हार्ट में ब्लड आता है, सिर्फ एक बार। और कैसा ब्लड आ रहा है, डीऑक्सीजनेटेड। इसीलिए फिशेस के हार्ट को हम वीनस हार्ट कहते हैं, क्योंकि इनके हार्ट में कभी भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं आता है। ठीक है, देखो अब देखो रैबिट, रैबिट, ओहो नो, ठीक है, इनके भी ऐसा नहीं होता। फ्रॉग एम्फीबियंस है नहीं, whale, whale is not a fish, ठीक है, इनमें भी नहीं। Shark, dogfish, stingray, correct option is D, क्योंकि दे ऑल आर फिशेस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। What is the common between extensive network of blood vessels around the walls of alveoli and in the glomerulus of nephron? हमको इन ग्लोमेरुलस में पाई जाने वाली ब्लड वेसल और एल्वियोलाई के पास पाई जाने वाली ब्लड वेसल्स के बीच में सिमिलैरिटी बतानी है। तो चलो सॉल्व करते हैं, दोनों में सिमिलैरिटी क्या होती है। सबसे इंपॉर्टेंट सिमिलैरिटी कि ये दोनों थिन वॉल्ड होती हैं, बहुत ही पतली।
देखो बेटा, किसी भी जगह को पतला क्यों बनाया जाता है? किसी भी जगह को पतला ये इसलिए बनाया जाता है ताकि ताकि चीज़ों का ट्रांसपोर्टेशन जो है बड़ा ही आसान हो जाए, ठीक है। अब मैं इतनी मोटी हूँ तो कम दरवाज़ा खोलोगे तो मैं आसानी से नहीं निकल पाऊंगी ना, पर अगर मैं पतली दुबली होती एकदम जो है तो छरहरी होती तो आसानी से दरवाजे को पार कर पाती। तो जो जितना पतला होता है उससे चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करना उतना आसान हो जाता है। नेफ्रॉन में पाए जाने वाली जो ग्लोमेरुलर ब्लड वेसल्स है, ग्लोमेरुलस आपको पता है गुच्छा of blood vessels which is found into the Bowman capsule, तो वहां की ब्लड वेसल भी बड़ी पतली होती हैं और आपके एल्वियोलाई के चारों तरफ पाई जाने वाली ब्लड वेसल्स भी बहुत पतली होती ताकि चीजों का ट्रांसपोर्टेशन हो सके, ग्लोमेरुलस से फिल्टरेशन जो है अच्छे से हो सके और एल्वियोलाई से गैसों का आदान प्रदान अच्छे से हो सके, ठीक है। तो ये बहुत थिक वॉल्ड होती हैं, जी नहीं। बहुत ही thin walled veins poorly supplied with blood, ये भी नहीं। Thick walled capillaries poorly supplied with blood, नहीं। Thin walled capillaries richly supplied with blood. समझ में आ गई बात? थिन वॉल्ड की होती है और रिचली सप्लाई होती है ब्लड से, ताकि जैसे ऑक्सीजन आए वो बैठी है दे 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 मुझे दे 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 दे, ऑक्सीजन को लेकर तुरंत बॉडी में पहुंचाएगी और तुरंत ब्लड से चीजें फिल्टर होकर तुरंत नेफ्रॉन में आ जाएंगी। आगे बढ़े, सेक्शन बी का अलग देखते हैं। Plant use completely different process for excretion as compare to animal, बिल्कुल सही बात है। Which of the following is not the process is not followed by the plant for excretion? बिल्कुल सही बात है यार, बिल्कुल सही बात है। प्लांट जो होते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट मेथड एक्सक्रीशन का अपनाते हैं। उनका जो रेजिन टेनिन गम होता है जाइलम में पड़ा हुआ रहता है, वैक्यूल्स में वो एक्सक्रीटरी मटेरियल को एक्सक्रीट करते हैं, ट्रांसपिरेशन से एक्स्ट्रा वाटर रिमूव करते हैं। तो हमारे से तो बिल्कुल ही अलग है, अपन तो पॉटी जाते हैं, अपन तो सुसु जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, वैसे वो नहीं कर पाते, ठीक है। चलिए, तो क्या ये अच्छा देखते हैं कौन सा ऑप्शन जो है वो नहीं है एक्सक्रीशन का। तो ये एक्सेस वाटर को ट्रांसपिरेशन से निकालते हैं, अभी मैंने अब आपको बताया, जी हाँ ठीक है। जब आपको लगती है हाय गर्मी, तो आप कैसे निकालते हो अपना एक्स्ट्रा पानी? मैडम हम तो निकाल देते पसीने से, ठीक है, अपन ऐसे निकालते हैं, ठीक है, पसीने से निकाल देते हैं। तो इनका एक्स्ट्रा पसीना किस फॉर्म में बाहर होता है? In the form of water by the edges of leaves called as transpiration. उसके बाद they selectively filter the toxic substances through leaves. मैं बताती हूँ, एक्चुअली यही सही कहानी है। Waste product are stored in the resin gums in the old xylem, बिल्कुल सही बात है, जाइलम। अच्छा तुमको पता है बड़े बड़े ट्रीज के ऊपर अगर कुल्हाड़ी मारे अपन अपन, ठीक है, जंगल जाए मारे तो उससे ब-, ऐसे च-, पतले पतले गाढ़े गाढ़े कुछ मटेरियल निकलते हैं। इन गाढ़े गाढ़े मटेरियल को हम पता है क्या कहते हैं? इस गाढ़े मटेरियल को हम कहते हैं रेजिन टेनिन गम, ठीक है। They excrete waste substance into the into the surrounding soil, बिल्कुल सही बात है। तो आंसर है गलत ये वाला, ठीक है। वो लीव्स के थ्रू अपना टॉक्सिक सब्सटेंस बाहर नहीं करते बच्चों, ये बात बिल्कुल गलत है। लीव्स के थ्रू वो टॉक्सिक सब्सटेंस बाहर नहीं करते। लीव्स में तो बड़ी इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है, फोटोसिंथेसिस, खाना बनाते हैं वहां पे, ठीक है। So this option is not the correct option, ठीक है। ये आपके लिए अप्रोप्रिएट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए।
Which of the following groups of organism food material is broken down outside in the body and then absorbed? ये क्वेश्चन कराया मैंने। कोई अगर किसी भी गुंडे ने कान हिलाया, ठीक है, किसी कोई भी गुंडा अगर चेचे कर रहा है कि ये सब मैंने नहीं कराया, आपको पता है, ध्यान से सुनो मेरी बात, जब मैंने आपको एमसीक्यू कराया था तब मैंने वहां पे आपको रेस्पिरेशन रिवाइज कराया था, और जब मैंने आपको रेस्पिरेशन रिवाइज कराया था तब भी मैंने आपको सब समझाया था कि किसी भी चीज को अगर आपको आदान प्रदान करना है या किसी भी चीज से फिल्टर करना है, किसी भी चीज को एक्सचेंज करना है, तो वहां पर चीजें जो है वो पतली होनी चाहिए। पढ़ाया था आपको मैंने। फिर मैंने आपको प्लांट का एक्सक्रीशन बताया था कि कैसे कैसे होता है, ये सारी तीनों चीजें बताई थी कि ट्रांसपिरेशन से होता है, रेजिन टेनिन गम निकालते हैं वो लोग, सॉइल में एक्सक्रीट करते हैं, तो बचा क्या, लीफ वाला बचा। और ये तो बेटा कम से कम चार बार तो एमसीक्यू में आया ही होगा ये क्वेश्चन। अब तुम मेरे बच्चों, मेरे लाल, मेरे आंखों के तारे, ठीक है, ये क्वेश्चन तो तुम बता दो यार, कौन से ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो अपने अंदर फूड को डाइजेस्ट नहीं करते, वो बाहर तोड़ते तोड़ते फोड़ते और फिर उसे पचाते हैं, बताओ मुझे। Cuscuta light tapeworm, tapeworm तो बेटा तुम्हारा इंटरनल इंटेस्टाइन का पैरासाइट है, तो ये तो गलत हो गया। पैरामीशियम अमीबा, ये तो होलोजोइक न्यूट्रिशन शो करते हैं, अपने अंदर डाइजेस्ट करते हैं, ये भी गलत हो गया, ठीक है। मशरूम ग्रीन प्लांट्स अमीबा बिल्कुल नहीं, ग्रीन प्लांट तो खुद अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, ठीक है। अमीबा होलोजोइक खुद अपने अंदर डाइजेस्ट करता है, बचाइए। ये तीनों हैं बेटा फंगस। क्या होते हैं? फंगस। फंगस क्या करते हैं, जैसे अपने घर में कचरा डाल दिया अपन ने बाहर और ये फंगस आए हूँ, आज तो मेरा खाना बना है, आज मैं बताता हूँ, और ये उधर जाएंगे और फिर बहुत सारे एंजाइम्स उस खाने के ऊपर निकालेंगे, खाने को सॉल्यूबल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे और फिर उसे एब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है। तो बाहर डाइजेशन किया इनने, ठीक है। सो आंसर इज बी। आगे देखते हैं, In a person the tubule part of nephron is not functioning at all, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। What will be the effect of the urine, चलिए देखते हैं। सो, इसके लिए हमको एक डायग्राम बनाने पड़ेंगी, ठीक है। ये क्या बना रही है मैडम आप, तुम्हारी मैडम बना रही है नेफ्रॉन का एक डायग्राम, और तुम्हारी मैडम जो है ये डायग्राम बना बना के हो गई है पागल, ग्यारहवीं बारहवीं वालों के लिए डायग्राम बना बना के। इसीलिए मैं अपने 10th वाले स्टूडेंट के साथ भी जाती नहीं कर सकती, मैं तो पढ़ाऊंगी उनको, चाहे कुछ भी हो जाए, जब तक है जान जाने जहान मैं पढ़ाती रहूंगी, ठीक है। So this is the PCT, proximal convoluted tubule. इससे हम सब कुछ एब्जॉर्ब करते हैं, इससे हम सब कुछ 70% एब्जॉर्प्शन सब यहीं से हो जाता है। इससे हम क्या एब्जॉर्ब करते हैं? पानी, ठीक है। इससे हम क्या एब्जॉर्ब करते हैं? सॉल्ट। यहाँ से हम क्या एब्जॉर्ब करते हैं? पानी भी एब्जॉर्ब करते हैं और सॉल्ट भी एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। यहाँ से हम क्या एब्जॉर्ब करते हैं? पानी, ठीक है। अब आप मुझे बताओ, ठीक है, ये क्या है बेटा? ये है लूप ऑफ हेनले, पढ़ाया मैंने आपको। ये क्या है बेटा? डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये क्या है आपका? बोमन कैप्सूल, ठीक है, बोमन कैप्सूल, ठीक है। ये क्या है, यहाँ पर क्या होती है? ग्लोमेरुलस, जी एल ओ लिख देती है, ओके। अब आपसे ये पूछ रहा है कि ये किसी पर्सन रो रहा है, ठीक है, ये मान लो कोई एक है, छगनलाल है, Chhaganlal is very much crying. Chhaganlal जो है बहुत दारू पीता था, छगनलाल पगला लड़का था, छगनलाल जो है पी पी के इनका दिमाग खराब हो चुका था। छगनलाल को थोड़ा अच्छे से बना देती हूँ। इनका, इनको डॉक्टर ने बोला कि बेटा ऐसा है कि तुम्हारा जो है आखिरी समय आ गया है। Chhaganlal is very very disappointed. बताइए छगनलाल को क्या हुआ है, क्या हुआ है? उसके ट्यूब्यूल काम नहीं कर रहे, नेफ्रॉन काम नहीं कर रहे, क्या होगा? यूरिन फॉर्म नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? होगा यूरिन फॉर्म, यहाँ से तो चीजें फिल्टर होकर जा ही रही ना, होगा यूरिन तो फॉर्म होगा। Quality and quantity of urine is unaffected, बिल्कुल नहीं, अफेक्ट तो होगा ही, ठीक है। अनअफेक्टेड मतलब क्वांटिटी एंड क्वालिटी का मतलब क्या समझे? यूरिन फॉर्मेशन पे what will be the effect on the urine formation, quality unaffected ऐसा नहीं होगा, अफेक्टेड होगी, तो ये भी गलत हो गया। यूरिन इज मोर कॉन्सेंट्रेटेड, बिल्कुल बिल्कुल गलत बात है यार, ठीक है। ये सब खराब हो गया है, ये सब खराब हो गया है, कुछ नहीं काम कर रहा है छगनलाल का, छगनू भैया का। अब हुआ ये कि अगर पानी एब्जॉर्ब नहीं होगा तो यहाँ से जो भी यूरिन हम निकाल रहे हैं, ध्यान से सुनना, छगनलाल जितना भी यूरिन यहाँ से निकाल रहे, थोड़ा अच्छे से यूरिन का ड्रॉपलेट बनाती हूँ, जितना भी यूरिन छगनलाल यहाँ से बना रहे हैं उसमें बहुत ज्यादा पानी होगा बेटा, बहुत ज्यादा पानी होगा, क्योंकि इस ट्यूब्यूल के डिफरेंट पार्ट से हम पानी को एब्जॉर्ब कर रहे हैं। पानी एब्जॉर्ब नहीं होगा तो यूरिन बहुत ज्यादा डाइल्यूट होगा, बहुत पानी निकलेगा, छगनलाल जो है सुसु कर कर पगला जाएंगे, ठीक। आगे बात करते हैं, सो Section C देखते हैं। Section C में है एक्टिविटी। मैं बार बार आपको कह रही थी कि नहीं भूलना है एक बात, एक्टिविटी करके जाना है जरूर, चले चाहे भले, भले हो जाए रातों पे रात, ठीक है, पर भूलना मत मेरी बात, एक्टिविटी जरूर करके जाना बच्चों। एग्जामिनेशन में ऐसा कभी नहीं होता कि एक्टिविटी के क्वेश्चन ना आए, इवन एनटीएससी में, ओलंपियाड में, केवीपीवाई में, इनमें भी बड़े एक्टिविटी के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। So section C consist of three cases followed, case based question में एक्टिविटीज ही आती हैं ज्यादातर, ठीक है। Consist of three cases followed by the questions, ठीक है। तीन केसेस दिए हुए हैं हमारे लिए, जो केस है वो हम देखेंगे, ठीक है। There are total 12 question in this section. Attempt only 10 question from this section. The first attempted 10 question will be evaluated, ठीक है। चलो बेटा, फिगर शोन, अच्छा ये कौन सी एक्टिविटी है बेटा, कौन सी 6.2 या 6.3 है आपके उसमें, 6.2 या 6.3, and the this is the last case based question for the session. चलो देखो, आ जाओ जल्दी देखो। Figure shown below represent an activity to prove the requirement for the photosynthesis, ठीक है, okay. So figure shown below represent an activity to prove the requirement of photosynthesis. ये जो इमेज लगाया है, इस इमेज को, ये इमेज जो है, ये एक्टिविटी डिजाइन की गई है ताकि हम ये पता लगा सके कि फोटोसिंथेसिस की रिक्वायरमेंट क्या है, ठीक है। इस एक्टिविटी के लिए दो healthy potted plant were kept in the dark for the 72 hours. पहले तो इनकी जो है 72 आवर्स तक इनको डार्क में रखा गया, ठीक है। उसके बाद 72 आवर्स, 72 घंटे के बाद 72 आवर्स डार्क में रखा गया तो इनमें कोई फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं हो पाया।
इवन जो इनके पास स्टोर स्टार्च था वो भी इनने यूज कर लिया, ठीक है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस हुआ नहीं तो इनके पास जो एनर्जी थी नहीं, तो एनर्जी जिस फॉर्म में स्टोर थी स्टार्च के फॉर्म में स्टोर रहती है, स्टोर रहती है, तो उसे इसने यूज कर लिया। उसके बाद 72 आवर्स के बाद इन्हें एक दो सेटअप बनाए गए, एक सेटअप है एक्स और दूसरा सेटअप है वाई, ठीक है। दोनों प्लांट्स को पॉट में रख दिया गया और उसके ऊपर उसे ग्लास से लगा दिया जाए। ग्लास को चिपकाया गया वैसलीन से, ठीक है, और ग्लास में क्यों रखा गया? ताकि लाइट पेनिट्रेट कर सके और फोटोसिंथेसिस हो सके, ठीक है, ओके। दोनों सेटअप को एयर टाइट किया गया। एयर टाइट करने के लिए वैसलीन का यूज करते हैं, ग्रीस का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर इन दोनों सेटअप को 6 घंटे तक लाइट में रखा गया, ठीक है। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, है ना, नहीं तो हो जाएगा काम गड़बड़, नहीं तो फिर मैं जो है तो काम गड़बड़ कर दूंगी। देखो, जब हम उसको 72 घंटे तक डार्क में रखे थे तब बेटा फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाया था दोनों में। इवन जो उनके पास स्टोर स्टार्च था वो सब उनने यूज कर लिया। अब उनके पास स्टोर स्टार्च नहीं है रे मेरे लल्ला, कोई स्टोर स्टार्च नहीं है। ध्यान से सुनो, 72 घंटे तक डार्क में रखा दोनों प्लांट्स को, ठीक है। चलो डार्क में चलो, 72 घंटे तक दोनों को डार्क में रखने से उनके पास जो स्टोर स्टार्च था वो नहीं है अब, क्यों सब यूज कर लिया उनने, फोटोसिंथेसिस हुआ नहीं था, कुछ खाना पीना बन नहीं रहा था, उनने यूज कर लिया। अब मेरे आंखों के तारे, मेरे हरे नीले पीले लाल गुलाबी, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूँ। उसके बाद उनको बाहर ले आ गया, चलो आज तुम्हारी मुंह दिखाइए। उसके बाद उन प्लांट्स को क्या किया गया, उसके बाद उन प्लांट्स को क्या किया गया, एक ग्लास, एक एक्स सेटअप है, एक वाई सेटअप है। उसके बाद जो है उन दोनों को ग्लास जार से ढक दिया गया। ग्लास जार से क्यों ढका गया कि जब उसको सनलाइट में हम रखेंगे तो सनलाइट पेनिट्रेट होते ही वहां पे फोटोसिंथेसिस हो सके, ठीक है। दूसरी बात, एक सेटअप में हम KOH रखेंगे, ग्लास को जब बंद करेंगे, पौधे को जब बंद करेंगे तो एक कटोरी में KOH को रख देंगे और वाई सेटअप में KOH को नहीं रखेंगे। समझ आ गई बात? KOH को रखने से क्या होगा वो भी देखो अभी, ठीक है। सो देन आयोडीन टेस्ट परफॉर्म करना है एक्स और वाई में, ठीक है। देन आयोडीन टेस्ट क्या करना है, परफॉर्म करना है के एक्स और वाई में, ठीक है। मैं बता देती हूँ। सो एक्स सेटअप में आप रखो KOH, ध्यान से सुनो, ये आपके एनसीईआरटी का सेटअप है। एक्स सेटअप में आप रखो, यहाँ पे कहाँ इमेज का है, चलो इस सेटअप में हमने रखा है KOH, ठीक है, दिख रहा है, इट इज विजिबल और नॉट. सो एक्स सेटअप में रखो KOH, इसमें कोई KOH नहीं है। KOH का काम क्या होता है, KOH जो होता है वो CO2 का एब्जॉर्बर है। KOH जो होता है वो CO2 को खींच लेता है। ध्यान से सुनना मेरी बात क्या बोल रही हूं मैं। जब हम इनको ढक रहे थे, ध्यान से समझना, जब हम इनको ढक रहे थे तो ढकने के समय इनके पास भयंकर वाली CO2 थी। अब क्योंकि हमने एयर टाइट कर दिया तो CO2 जो है बाहर नहीं निकल सकती, CO2 बाहर नहीं निकल सकती, ठीक है। इसके पास भी भयंकर CO2 भरी हुई है, भयंकर CO2 भरी हुई है, ठीक है। ढकते समय CO2 बहुत सारी थी इसके अंदर। अब इस महाशय KOH ने क्या किया, पूरा CO2 खींच लिया। अब बेटा इसके पास, इस सेटअप के पास CO2 नहीं बचा, क्योंकि सारा CO2 तो भैया KOH ने खींच लिया है।
अब इस सेटअप के पास CO2 नहीं है, माइनस CO2, पर इसके पास CO2 है। अब अगर आपको फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन याद होगा, ठीक है, तो उसका रिएक्शन क्या होता है, ये C six H twelve O six और ये होती है कहानी, ठीक है, याद होगा अगर आपको, ठीक। तो CO2 जो है ये चाहिए ही चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए, नहीं तो काम बनेगा नहीं। तो यहाँ पर बेटा क्या होगा, CO2 नहीं होने की वजह से फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा। और अगर फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाया तो ग्लूकोज जो है ये तो बनने का कोई सवाल ही नहीं है, ठीक है। ग्लूकोज का पॉलीमर क्यों कौन होता है, ग्लूकोज का पॉलीमर होता है स्टार्च। पॉलीमर समझते हो ना, बहुत सारा ग्लूकोज जोड़ दोगे तो स्टार्च बनेगा। तो भैया स्टार्च बनने का सवाल इसमें है ही नहीं, एयर में तो कुछ नहीं है। अब बेटा इसमें आइए, इसमें फोटोसिंथेसिस होगा, हाँ मैम होगा, क्योंकि CO2 था तो CO2 के साथ पानी जुड़ गया। अब देखो क्या होता है, गर्मी आती है तो यहाँ पर वाटर ड्रॉपलेट भी ऐसे जुड़ जाते हैं, तो CO2 के साथ वाटर जुड़ जाएगा और फोटोसिंथेसिस होगी। और स्टार्च बनेगा क्या? जी हाँ बेटा, स्टार्च भी बनेगा, ठीक है। अब करो इसमें आयोडीन टेस्ट बेटा। अब बोलो मैडम पहले का स्टार्च बहत्तर घंटे तक डार्क में रख दिए थे तो स्टार्च तो सब यूज ही हो गया है, नया स्टार्च बनना है, हमको ये टेस्ट करना है कि नया स्टार्च बना कि नहीं बना। अब फोटोसिंथेसिस हुआ ही नहीं तो स्टार्च बना नहीं, इसमें बनेगा स्टार्च। अब करो आयोडीन टेस्ट, ठीक है, आयोडीन टेस्ट करो रे। आयोडीन टेस्ट में क्या होता है कि आयोडीन जो होता है वो स्टार्च के, स्टार्च के साथ रिएक्ट करके ब्लूइश ब्लैकिश कलर देता है, ठीक है। तो इसमें स्टार्च बना नहीं, तो इसमें आयोडीन टेस्ट कैसा होगा बच्चों? आयोडीन टेस्ट होगा नेगेटिव। इसमें जो है आयोडीन स्टार्च के साथ रिएक्ट करके कैसा कलर देगा बोलो? आयोडीन स्टार्च के साथ रिएक्ट करके ब्लू और ब्लैक कलर देगा, क्योंकि इसमें स्टार्च बन चुका है। डन, समझ में आई बात? इस सेटअप से तुम क्या कंक्लूड करिए? इस सेटअप से हमने ये कंक्लूड किया मैडम जी कि CO2 is very necessary for photosynthesis, ठीक है। इस सेटअप से हमने ये कंक्लूड किया कि फोटोसिंथेसिस के बाद ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है एंड ग्लूकोज के पॉलीमर को हम स्टार्च कहते हैं। स्टार्च जो होता है ये स्टोरेज फॉर्म होता है फूड का into the into the plants. Photosynthesis नहीं होने पर, बहत्तर घंटे तक फोटोसिंथेसिस नहीं हुआ था क्योंकि डार्क पे थे, फोटोसिंथेसिस नहीं होने पर जो पौधे होते हैं वो इसी स्टार्च को यूज करते हैं as their food material. Activity clear हुई? एक्टिविटी क्लियर हो गई ना? चलो ओके, सो देखते हैं क्वेश्चन क्या क्या पूछ रहा है। The experimental setup is used to prove the essentiality of which of the following requirements of the photosynthesis. इस एक्सपेरिमेंट से हम किस चीज की एसेंशियलिटी को दर्शा रहे हैं? क्या चीज चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए? क्लोरोफिल जी नहीं, ऑक्सीजन जी नहीं, सनलाइट ठीक है, सनलाइट तो आई जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंस नहीं होने पर क्या होता है, एब्सेंस होने पर क्या होता है, एब्सेंस और प्रेजेंस होने पर क्या होता है वो हमने देखा इसमें। आगे देखते हैं फंक्शन ऑफ KOH। KOH किसको अब्सॉर्ब करता है? CO2 को, ठीक है। आगे देखें, Which of the following statements shows the correct results of iodine test performed on the leaf from plant X and Y? ठीक है, हमको ये बताना है कि X and Y में आयोडीन का जो परफेक्ट रिजल्ट है वो किसने दिया। ठीक है, blue and black colour would be obtained on the leaf of plant X change and no change on the colour of leaf Y. जी नहीं, X में ब्लू एंड स्टार्च बना नहीं था तो आयोडीन टेस्ट तो उसमें नेगेटिव था, तो कोई कलर चेंज होने का कोई सवाल ही नहीं है। Blue and black colour would be obtained on the leaf Y and no change on the colour of plant X. इसको होल्ड पे रखते हैं अभी। Red colour would be obtained on the red colour का तो कोई सवाल ही नहीं, रेड कलर का कोई सवाल नहीं, तो बी ऑप्शन इज करेक्ट। तो भैया जो आपका ए एक्स वाला प्लांट है उसमें कोई चेंज नहीं होगा क्योंकि फोटोसिंथेसिस हुआ नहीं, तो आयोडीन बिल्कुल बिना रिएक्ट हुए निकल जाएगा, ऐसे ही चेंज होगा वाई वाले प्लांट में। ठीक है, Which of the following setup setup can be followed for the making apparatus airtight? क्या चीज यूज करते हैं एयर टाइट सेटअप करने के लिए? क्या सक्शन पंप यूज करते हैं? क्या पागल हो, क्या सक्शन पंप क्यों यूज करेंगे? ठीक है, वैसलीन यूज करते हैं, ग्रीस यूज करते हैं, ठीक है, वैक्यूम प्रेशर जी नहीं, और ग्लास प्लेट यूज करते हैं। तो 1 and 3 is the correct option C. Glass क्यों यूज करते हैं? ताकि लाइट पेनिट्रेट हो सके और फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस वो हो सके। ठीक है, सो बच्चों बच्चों we have done what? We have done the questions of biology with the detailed explanation. ठीक है, मैंने आपको सिखा दिया, समझा दिया पूरे क्वेश्चन जो आपके Biology Sample Paper में दिए गए हैं, और मैंने करेक्ट बताए सारे और भयंकर वाला एक्सप्लेनेशन दिया। इससे आपका फिर से एक बार चीजें रिकॉल हो गई और हम भूलने नहीं देंगे। शिप्रा मैम जब तक आप हमारे साथ रहोगी इस लाइफ प्रोसेस को तो आप भूलने नहीं दोगी, आज आपने सिद्ध कर दिया। और जी हाँ, जब तक आप मेरे साथ रहोगे टर्म 1 में आने वाले सिलेबस को मैं भूलने नहीं दूंगी, ताकि मेरा बच्चा सबको बताए कि Biology हो तो ऐसी हो, नहीं तो ना हो। समझ आई बात? So we have solve all the questions of biology from your sample paper जो कि आपके CBSE ने आपको दिया हुआ है। लास्ट में थॉट ऑफ द डे हम डिस्कस करते हैं हर बार, तो आइए देखते हैं। परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए पंख उनके बोलते हैं, वो लोग रहते हैं खामोश अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। बिल्कुल सही बात है, हमेशा कभी भी चे चे पे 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 नहीं करना चाहिए, अरे मैंने ये कर दिया, मैंने तो इतने क्वेश्चन कर दिया। और हमेशा तुमने देखा है कि क्लास में टॉप वही बच्चा करता है जो ज्यादा बोलता नहीं। इवन मैं आपको बताऊं कि मैं हमेशा, मेरे 4 सेमेस्टर ऑफ पीजी में मैं 3 सेमेस्टर में टॉपर थी, ठीक है, पर हमेशा जब भी मुझे कुछ बोलता था, क्यों शिप्रा तू ये पढ़ के आए, तो मैं बोलती थी नहीं, ठीक है, तुझे ये बनता नहीं, ठीक है, तुझे ये बना नहीं, ठीक है। जब एग्जाम होता था मैं किसी से कोई बात नहीं करती थी, पर जब रिजल्ट आता था तो सब, मेरा जो रिजल्ट है वो बहुत बड़ा शोर मचाता था। हमेशा लोगों का मुंह आपके रिजल्ट से ही बंद होगा, ये हमेशा याद रखिए। कितने क्वेश्चन आपने किए, कितने क्वेश्चन आपने नहीं किए, क्या उस दिन की परिस्थिति थी, आपको पॉटी आ रही थी, आपको सुसु आ रहा था, आपको प्यास लग रही थी, आपको बुखार था, इससे किसी को कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो इससे पहले कि हाय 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 मेरे को बहुत पसीना आ रहा था, हाय हाय वहां ये लग रहा था, इसको बोलने से कोई फायदा नहीं है।
आपका रिजल्ट ही आपकी असली पहचान है और जितना आप खामोश रहेंगे उतना ही ज़्यादा आप अपने आप को निखार पाएंगे। ज़्यादा बोलने से एनर्जी लॉस होती है और पढ़ने की एफिशिएंसी कम होती है। तो कम बोलिए, काम ज़्यादा करिए। जब रिजल्ट आएगा तो घर पे हम लोग आएंगे आपका मिठाई खाने। So I hope you learn and enjoyed the session, ठीक है। लास्ट में जनरली मैं ये बताती नहीं हूँ क्योंकि मैं भूल जाती हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं पढ़ाने में इतनी मशगूल होती हूँ कि मैं वो स्लाइड ही लगाना भूल जाती हूँ, पर आज मैं वो स्लाइड आपके लिए लगाई, लगा के लेके आई हूँ, ठीक है। Magnet brains में, अ, सबसे बेहतरीन बात यह है कि आपको सारे लेक्चर प्रोवाइड कराए जाते हैं, from the kindergarten to the NEET and JEE level आपको सब पढ़ाया गया है बच्चों। और मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि आप देखते होगे, क्योंकि आप टेंथ, 10th level के हो तो आपको उस लेवल का भी, उस लेवल के सारे लेक्चर्स देखते होगे। तो अगर आप Magnet Brains में चाहते हो कि आपको अरेंज लेक्चर मिले तो you can visit the website, और अगर आप वेबसाइट पे लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर सारे टीचर्स जो भी आपको पढ़ाते हैं वो आपको दिख जाएंगे। ये है मैं, ठीक है, उसमें जो सबसे सुंदर दिखेगा उस पर क्लिक कर देना, ठीक है, और वो मैं मजाक कर रही थी, ठीक है। तो class 10th biology पे क्लिक करना, फुल कोर्स पे क्लिक करोगे तो लेक्चर 1 खुलेगा, और अगर आप मेरी फोटो पे क्लिक करोगे तो आपको ऐसे एक लिस्ट मिलेगी, और आपको अगर लाइफ प्रोसेस का लेक्चर नंबर 1 पढ़ना है तो क्लिक कर लेना, आप देखते रहना, हर लेक्चर उस पर अवेलेबल है। ऐसी लाइन, ऐसा शब्द, ऐसा अक्षर कुछ नहीं छोड़ा है मैंने, सब कुछ पढ़ाया है मैंने, each and everything from minor to major everything, ठीक है। So I hope you learn and enjoyed the session. Last बात जो मैंने आज आपको कही वो ज़रूर याद रखना और अपने जहन में बैठाना। दुनिया में कोई हो या ना हो इससे कोई लेना देना नहीं, आपके टीचर्स, आपके गुरु आपके साथ होने चाहिए जो आपको आपकी ज़मीन से शिखर तक पहुंचाने के लिए सक्षम होंगे। So I hope you learn and enjoy the session. See you in the next class. तब तक मेरे साथ पढ़ते रहिए। थैंक यू सो मच बच्चों, एंड बाय बाय।